बोलो बाबा केदारनाथ की जय। सभी विद्यार्थी एक बार फिर से लाइव जरूर बनेंगे और एक और मैराथन सेशन, भले ही मैराथन सेशन छोटे जरूर प्लान किए गए हैं क्योंकि पूरी टीम दिन भर व्यस्त भी रहती है और अपनी रेगुलर क्लासेस को डिस्टर्ब किए बिना ये मैराथन को प्लान किया है। तो प्यारे बच्चों, सभी लोग जल्दी से अपना लाइव बनते हुए चलेंगे और वीडियो को अपने अन्य सभी ग्रुप में शेयर भी अवश्य करेंगे। खुश इसलिए हूं कि यूपी आरवीएनएल टीजी टू के बच्चों ने बड़ा ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। पहले एक यूपीपीसीएल से पहले प्री एग्जाम मानकर चल रहे थे तो बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और उम्मीद है प्रभु की दया से रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखने को मिलने वाला है। तो साढ़े छः बजे का समय आपको निर्धारित किया गया था, तुम हो गए लेट। शुभम शुक्ला जी है सर, अटेंडेंस मार्क कर लेना इनकी ना, जो सिलेक्शन बैच वाले बच्चे। तो सभी लोग बनेंगे लाइव। तो यहाँ पर है प्यारे बच्चों, हम लोग UPMRC को टारगेट करने के लिए, जो कि electrical का एग्ज़ाम है आपका तीन जनवरी को। मुझे उम्मीद है कि जैसे EAD के बच्चे हर एग्ज़ाम में कुछ ना कुछ अच्छा करके आते हैं, वैसे ही इस एग्ज़ाम में भी आप धमाल मचाने वाले हैं। तो एक सकारात्मक विचारधारा लेकर एग्ज़ाम हॉल में जाइए और चलिए आइए फिर शुरुआत करते हैं आपके सैंपल पेपर वन की। यहाँ पर आपको इस बार मैंने थोड़ा सा चेंज ये भी किया है, समय समय पर कुछ चेंजेस करते रहने चाहिए। तो इस बार मैंने मैराथन में ये चेंजेस किया है कि आपको <coughs> सैंपल पेपर लगवाऊं और जो फाइनल सैंपल पेपर है वो 90 क्वेश्चंस का, फिर वो बड़ा सा एक सेशन में रखूं, लगभग 500-400 पेज वाले एक स्लाइड बनाऊं। और जैसे अभी रिसेंट में मैं बच्चों को कराकर भेजा मैंने यूपी आरवीएनएल वालों को, इसी प्रकार फिर आपको भी तैयार करके भेजूं। तो वो सेशन रहेगा हमारा इकतीस या एक को इस मैराथन के बाद में, धमाकेदार फिर। और आइए फिर शुरुआत करते हैं प्यारे बच्चों शुरुआत करते हैं। जिस नाम से वहां हो ऐप में उसी नाम से रखिएगा। Selection batch okay, proper attendance mark हो जाएगी आपकी ना। ओके, मैं देखना चाह रहा हूं कितने हो तुम एक्टिव भाई। पहला सवाल आपके सामने दिया ये गया है, देखिए जी, पहला सवाल आपके सामने प्यारे विद्यार्थियों ये दिया है। सवाल पढ़िएगा और जल्दी नहीं प्लीज, आराम से रिलैक्स होके आंसर कीजिएगा। UPMRC की कुर्सी आपका इंतजार कर रही है, अपने आप को पॉजिटिव रखिए, जितना पढ़ा है रिवाइज करिए और तरीके से सकारात्मक विचारधारा लेकर जाइएगा एग्जाम हॉल में। चलिए आइए देखिए क्या कह रहा है कि यदि किसी डीसी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व दिया हो तो शून्य गति पर प्रेरित विद्युतीय वाहक बल होगा। If residual magnetism is present in a DC generator. मार भी पड़ेगी आज ना, डांट भी पड़ेगी अच्छी खासी अगर आंसर गलत करोगे तो। स्मॉल इसलिए स्मॉल कह रहे हो क्योंकि आपने फिर कहीं ना कहीं से इसे चीटिंग कर लिया। देखो यार एक बात बताइए आप, या तो आप जनरेटर ना बोलते या फिर जीरो स्पीड मेंशन नहीं करते। ईजी बराबर में N P phi Z upon sixty A. चलिए माना E G proportional to N phi होता और फाई डेफिनेटली इसने रेजिडुअल दिया है, नो प्रॉब्लम, हमने मान लिया, इसी बात को भी हमने स्वीकार किया है बेटा कि है रेजिडुअल, ठीक है। लेकिन जो बच्चे स्मॉल दे रहे हैं क्योंकि एग्जामिनर ने स्मॉल दिया, खैर ऑब्जेक्शन लगाना चाहिए था। जब ये शून्य गति पूछ रहा है, शून्य गति का मतलब एन टेंस टू जीरो ना, और कलाकारी क्यों दे रहे हो बताओ? एन टेंस टू जीरो, तो एन जीरो का मतलब तो यार आप सभी को सिखाया गया है ना, आपका रेजिडुअल है तो ये सिखाया गया है ना। देखो अगर नहीं चलेगा तो आप कितना मार्क करने वाले हैं, देखिए जीरो। यदि ये होता कि रेजिडुअल प्रेजेंट और बहुत ही ना के बराबर नेग्लिजिबल स्पीड दे देते तो then हम लोग सोच सकते थे स्मॉल के बारे में। चलिए प्यारे बच्चों नेक्स्ट आ जाइए जरा।
हमें दिया ये गया है कि what are oil switch used for, जो ऑयल स्विचेज है ये किसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, बताइए जी। सभी लोग शेयर जरूर करते रहें। बताइए जी, what are oil switches used for, तेल स्विच किसके लिए उपयोग किए जाते हैं। कुछ चीजें याद रखने वाली डायरेक्ट आ जाती है। तो बेटा जो भी हमारे पास में ऑयल स्विचेज होते हैं, ऑयल हमारा वही होता है जो अच्छी खासी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी भी रख रहा है दोस्त। तो ये हम लोग लगाते हैं हाई वोल्टेज और लार्ज करंट सर्किट्स के लिए, यानी कि जो हाई रेटिंग को डिनोट करेगा फिर ऐसे सर्किट्स के लिए हम यूज किया करते हैं। नेक्स्ट आइएगा जरा, पूरा जितने भी विद्यार्थी हैं सबसे यही कहूँगा कि पूरे को नोट्स में या प्रॉपर बनाकर उसके बाद आंसर दे, कोई रेलगाड़ी नहीं छूट रही है, पूरे electrical को कवर करते हुए सवाल यहाँ पर मिल जाएँगे। बेटा बहुत मुश्किल सवाल नहीं आते एग्जाम में, नॉर्मल नॉर्मल सवाल ये पूछेगा, लेकिन बच्चे की एक्यूरेसी क्या है ये बहुत मैटर करने वाली है। चलिए देखिए जरा क्या कह रहा है कि in a DC motor speed control by varying the armature circuit resistance and field flux control provide a. बताइए जी। तो बेटा यहाँ पर क्यों ना हम ये देखें कि सर हम एक विशेषता बनाया करते हैं। बिल्कुल जी, करेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करेंगे बेटा। तो ये था हमारा जी स्पीड को बताने वाला, ये क्या था, स्पीड। और यहाँ पर हमने देखा जी पावर और टॉर्क को। देखिए जी बेस स्पीड को मानते हुए हमने ये लाइन ले लीजिए जिसे हमने कहा बेस स्पीड। एक सवाल में 10 चीजें अपने दिमाग में रखिए। बेस स्पीड से कम पर हम लोग अपनाया करते हैं जो लागू करेंगे हम लोग बेटा प्यारे बच्चों, ये होता है हमारा आर्मेचर कंट्रोल मेथड। क्या होता है? आर्मेचर कंट्रोल मेथड होता है सर। और बेटा याद रखिएगा कि देखिए फील्ड फ्लक्स ज्यादा के लिए क्या होता है, फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड हुआ करता है, फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड हुआ करता है। प्यारे बच्चों अपने दिमाग में सेट रखिएगा। देखिए अगर हम लोग वेरिएबल यानी कि यदि हम लोग वेरिएबल रेजिस्टेंस या आर्मेचर कंट्रोल की बात करेंगे तो वेरिएबल पावर रहेगा और जी यहां पर कांस्टेंट टॉर्क रहने वाला है। फील्ड फ्लक्स देखिए वैसे भी फाई आई ए देखने को मिला करता है, तो बेटा फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड अगर फ्लक्स वेरी करेगा तो टॉर्क को वेरी करना तो तय है, लेकिन यहां पर पावर हमारी बन जाएगी देखिए कांस्टेंट। ठीक है जी, तो देखिए जी क्या क्या कहानी है। By varying the armature circuit resistance बताइए क्या रहता है। आप कहते हैं कि सर यहां हमें देखने को मिल रहा है कांस्टेंट टॉर्क, ओके यहां क्या देखने को मिल रहा है? यस सर कांस्टेंट पावर मिल रहा है कि नहीं? गड़बड़ किया तो मार पड़ेगी फिर। देखो जैसे यहां पर कुछ बच्चों ने ऑप्शन ए कहा, armature circuit resistance and field flux control. Option A वाले लोग ध्यान से सुन लीजिए, और सामने अगर कोई बैठा हो या दीवार हो तो अपने सर को उसमें मारो जो ऑप्शन ए कह रहे थे। वेरिएबल टॉर्क, अरे भैया आर्मेचर कंट्रोल या आर्मेचर रेजिस्टेंस मेथड में वेरिएबल टॉर्क कहां मिल जाएगा? तो गलत हो गया। वेरिएबल पावर तो बहुत अच्छा है, लेकिन देखिए नेक्स्ट में ये कांस्टेंट टॉर्क कह रहा है तो ये भी गलत है। अब जरा ऑप्शन सी को देखिएगा, ऑप्शन सी कहता है कि कांस्टेंट टॉर्क, यस ओके यहां तक बात सही है, और फील्ड फ्लक्स कंट्रोल मेथड कह रहा है कांस्टेंट पावर, तो ये हमारा ऑप्शन सही है कि नहीं बताइए? ऑप्शन हमारा सही जा रहा है सी, जो उत्तर डी कर रहे हैं। हमने सवाल को देखे, आप स्किप करेंगे बेटा इतने छोटे सवाल को, नालायक हैं। वार्ड लियोनार्ड कंट्रोल मेथड में अच्छी खासी ये चीजें पढ़ाई है, तो हर बार हर बार सवाल एक कॉन्सेप्ट पर बेस था, यहां पर बेटा आपको दो कॉन्सेप्ट पर बेस मिल जाएगा, दोनों से संबंधित चार ऑप्शन बनाए हैं वो देने हैं आपको। तो जो सुटेबल ऑप्शन है ये बेटा हमारा बन रहा है देखिए सी, जो सुटेबल ऑप्शन है ये क्या बनेगा सी। बड़ा ही अच्छा और प्यारा सा सवाल था। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट आ जाइएगा बेटा। आपका सवाल अगर आप देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा, बड़ी मेहनत से सवाल बनाए हैं। जरा यहां पर आ जाइए, और EAD की पूरी टीम ही बड़ा अच्छे से अपना लगी हुई है बच्चों के लिए। चलिए आ जाइए, सवाल देखिए क्या है। सवाल देखिए, an exciter for a turbo generator it not used. बेटा नॉट वाले सवालों का जमाना है, नॉट वाले सवालों का जमाना है। क्या कह रहा है कि an exciter for a turbo generator is not used. Turbo generator के लिए एक्साइटर का उपयोग नहीं किया जाता है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए कि जनरेटर के लिए एक्साइटर का उपयोग नहीं किया जाता है। बताइए कौन सा ऑप्शन है नहीं किया जाता है। बेटा दिमाग की बत्ती खोल दो ये। अरे देखो, क्या आप सीरीज जनरेटर को करते हैं? जी नहीं करते। आपके लिए बेस्ट होता है नालायको शंट जनरेटर, आप उसे ही इस्तेमाल भी किया करते हो। कंपाउंड जनरेटर नो, शंट। अब देखिए ये दोनों के दोनों हैं शंट मोटर। क्या था देखिए, शंट मोटर, हम कहते हैं ना। फिर कह रहा है कि सेपरेटली एक्साइटेड जनरेटर। एक्चुअली आपको बता दूं कि एक्साइटर के रूप में आप प्रीफर या फिर आप यूज किया करते हो शंट जनरेटर को। किसे यूज करते थे? शंट जनरेटर को। ओके, तो आप क्यों, क्या ये शंट मोटर लिखा हुआ है ये तुम वन और फोर कह रहे हो? है जी, वन और फोर ये नहीं बेटा, ये कोई भी नहीं, ऑल ऑफ the above, ये ऑल ऑफ these. ठीक है जी। अरे कॉम्बिनेशन देख लो, अगर तुम सेपरेटली एक्साइटेड को करने के लिए चले भी गए तो करने के लिए चले गए, ये बताओ चार वाला किसमें अकेला है? नहीं है ना। तो चार वाला अगर तुम ये कहो सर इसे करते चल, मैंने भी कहा ठीक है कभी कभी कर लो, क्योंकि शंट जनरेटर और बेटा सेपरेटली एक्साइटेड की विशेषता एक जैसी है। हमने कहा चल यार कर ले कोई बात नहीं, लेकिन ये बताओ ना नालायको, ये बताओ तुम फोर वाला ऑप्शन इसमें है क्या? अब ये वन आ गया इसके साथ, वन मतलब सीरीज इसे कर नहीं रहे, तो ये भी गलत ऑप्शन, ये भी और ये भी कॉम्बिनेशन गलत है। तो हम कहेंगे देखिए ये चारों के चारों ही जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ना, ये चार के चार स्टेटमेंट गलत है। ऐसे सवाल का जमाना है आजकल, ऐसे सवाल का जमाना है आजकल। क्या कह रहा है कि देखिए एक्साइटर के रूप में कौन सा इस्तेमाल नहीं होता, और सही उत्तर है डी। चलिए जी नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट आ जाइए जरा। ये ऐसे सवाल मिलेंगे आपको, कहीं मिलने वाले हैं भी नहीं भाई, बड़े मॉडिफाइड तरीके के सवाल है ये। जल्दी से आ जाइए, बातें ना करे, कोई बातें नहीं करेगा, कोई बातें नहीं करेगा।
कोई बातें नहीं करेगा, सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई और सिर्फ पढ़ाई। A motor starter is, motor starter is, एक मोटर स्टार्टर जरा देखिएगा, फिक्स्ड रेजिस्टेंस, ऐसा कोई चर्चा हमने की क्या? अब ये कह रहा है कि which of the following is are not correct option, इनमें से कौन सा सही ऑप्शन नहीं है, बताइए। तो क्या जब हमने मोटर स्टार्टर की बात करी ना तो हमने इस शब्द को सुना ना ये तीनों ही शब्द ऐसे हैं जो रिलेट नहीं कर रहे हैं, तो हम कहेंगे ऑल ऑफ these, ये तीनों के तीनों ही गलत है, करेक्ट नहीं है बेटा, ये तीनों के तीनों ही गलत है, इनकरेक्ट है, इसीलिए से ऑल ऑफ these. जरा यहां आ जाइए, थ्री पॉइंट स्टार्टर, शुरुआत से ही देख लो, सवाल बेहतरीन मिल जाएंगे आपको। हो सके तो शेयर जरूर कीजिएगा और नए बच्चे सब्सक्राइब जरूर करें। नोट वाले करने पड़ेंगे। कंपाउंड बेटा दो प्रकार का होता है नालायकों, कंपाउंड एक प्रकार का नहीं होता, कंपाउंड तो डिफरेंशियल भी होता है और कमुलेटिव भी होता है। तो जबरदस्ती ना कर दो कि कंपाउंड की विशेषता शंट के जैसी होती है, कलाकार ना बनो। स्टार्टर का उपयोग नहीं किया जा सकता, तीन बिंदु वाले का three point starter can not be used for, बताइए जी, बताइए किसके लिए नहीं किया जाता? अब बताओ जरा, बड़ा ही शानदार सा सवाल है, बड़ा ही शानदार सवाल। देखो पहली चीज तो डिफरेंशियल, जरा देख लो, ये दे रहा है जी डिफरेंशियल मोटर। अच्छा, अब बात आई है स्टार्टर की, किसकी आई है? स्टार्टर की। तो मुझे एक बात बता दो, पहली चीज तो मुझे एक बात बता दो, आप जो ये थ्री पॉइंट स्टार्टर इस्तेमाल करते हो ना, कंपाउंड में भी बेटा कमुलेटिव, और किसमें? कमुलेटिव मोटर में, पहली बात। फिर शंट, फिर शंट मोटर में तो ना तो देखो डिफरेंशियल करवाया था, हाँ जी सर यार बात तो सही थी गुरुजी। शंट बेटा जनरेटर में कोई आज तक दुनिया के किसी टीचर ने आपको जनरेटर में ये स्टार्टर नामक शब्द सिखाया है क्या? आप लोगों की मेन प्रॉब्लम ये है बेटा कि आप सवाल को नहीं पढ़ रहे हो, टूट पड़े इसके ऊपर। अरे जनरेटर में कब से इस्तेमाल होने लगे यार, और सीरीज मोटर में तो आप वैसे नहीं करते, थ्री पॉइंट को कौन सा क्या करते हो, टू पॉइंट स्टार्टर क्या करते हो, टू पॉइंट स्टार्टर क्या करते हो कि नहीं? हाँ जी, सीरीज में तो टू पॉइंट स्टार्टर करते हो। तो भैया यहां पर आ गया ऑल ऑफ these बेटा, तो ये तो, ये तो भैया कोई भी सही नहीं है ना, तो आपको कैन not be use, आप किसी में भी यूज नहीं करते।
आप किसी में भी यूज नहीं करते यार, तो आप जानबूझकर अपने दुश्मन खुद और फिर ये बोलते हो कि यार सर ने हमें डांट दिया। अरे सवाल को पढ़ तो लो। अब देखो बच्चों ने जनरेटर में भी ठोक दिया इसे कि टू और थ्री में तो करते हैं। अबे यार बाबा जनरेटर में किसने पढ़ा दिया तुम्हें स्टार्टर यूज करना है? चलो जी नेक्स्ट सवाल देखिए, नेक्स्ट सवाल देखिएगा। नेक्स्ट सवाल ये है, बड़ा ही प्यारा सा सवाल है, जरा देखिएगा। कह रहा है कि the primary to secondary turn ratio of transformer one ratio ten, कितना दे दिया ये है भैया <coughs> वन रेशियो टेन। ओके जी, अब ये कह रहा है कि प्राइमरी 50 हर्ट्ज से जोड़ दिया है, तो सेकेंडरी, सेकेंडरी साइड पर वोल्टेज या सेकेंडरी साइड पर जो सप्लाई है बेटा, ये जल्दी से आपको उसकी फ्रीक्वेंसी मार्क करनी है, आपको उसकी फ्रीक्वेंसी मार्क करनी है बेटा, और ये भी हर्ट्ज में, किसमें मार्क करनी है? हर्ट्ज में मार्क करनी है, जल्दी से बताइएगा। है जी। तो हमने लिखने का तरीका थोड़ा सा देखो चेंज देखा यहां, तो ये तो है नहीं, ट्रांसफार्मर फ्रीक्वेंसी को नहीं बदला करता है, तो हमने कहा one into fifty hertz, one into fifty hertz. देखो आजकल एग्जामिनर सवाल आसान देता है लेकिन ऑप्शन ऐसे फंसाता है कि आप सोच नहीं सकते। देखो जैसे वन इंटू फिफ्टी लिख दिया, मैं ऐसा भी दे सकता था देखो कि zero point five into hundred, है ना, घबराना नहीं बेटा, तो सब लॉजिक वही है, लेकिन सवाल के ऑप्शन लिखने का तरीका एग्जामिनर कुछ बदल दे तो घबराना नहीं है। चलिए जी जरा ये देखिएगा, जरा देखिए, बड़ा ही प्यारा सा सवाल है कि इंडक्टर में स्टोर एनर्जी, अच्छा which of the following is not incorrect. अब फंसोगे ना, नॉट इनकरेक्ट बेटा, ये कह रहा है कि इनकरेक्ट कौन सा नहीं है, जल्दी से बताइए इनकरेक्ट कौन सा नहीं है। सभी विद्यार्थी शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। चलो आ जाओ, निम्न में नॉट इनकरेक्ट। अब देखो हमेशा याद रखो, हम आपको एक चीज सिखा दें, जब भी एग्जाम में नॉट इनकरेक्ट कह रहा है ना, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इसने तुम्हारा पागल बनाया है, ये एक्चुअली आपसे करेक्ट ही पूछ रहा है।
ये आपसे करेक्ट ही पूछ रहा है बेटा। तो देखिए जी क्या है, किसमें करता है? इंडक्टर करता है मैग्नेटिक फील्ड में। किसमें? मैग्नेटिक फील्ड में। और कैसे एनर्जी को कैसे स्टोर किया करता है? ये किया करता है one by two L I square joule में। आजकल याद रखिएगा, ये भी बड़ा अच्छा चीज है। देखिए वन बाई टू एन होता ये है, एल बराबर एक फॉर्मूला है एन फाइव बाई आई, तो आई से आई कट के ये आ जाता है एन फाई और आई जूल। ये दोनों फॉर्मूले एक ही हुआ करते हैं। और भैया यहां पर ये होता है, देखिए इंडक्टर electrical फील्ड बेटा ये हुआ करता है प्यारे बच्चों कैपेसिटर, और यहां पर होता है one by two C V square. तो सही ऑप्शन पूछा गया है और ये क्या है? ओनली टू। क्या कहेंगे बेटा? ओनली टू। ये अपने दिमाग में सेट रखिएगा, ओनली टू। तो हमने क्या रखा है कि one by two L I square, ये हो गया एनर्जी। ऐसा ही एन फाइव आई हमें मिल जाएगा और नॉट इनकरेक्ट का मतलब होगा बेटा करेक्ट। अब जरा देखिएगा, थोड़ा सा इजी सवाल भी है, बताइए जी, ये रहा आपके सामने सवाल, सही से पढ़िए और आंसर कर दो। क्या कह रहा है कि सेम पावर आउटपुट के लिए ऑपरेटिंग चार्जेस मिनिमम किसमें है? बताइए ऑपरेटिंग चार्जेस मिनिमम किसमें है? देखो बेटा ऑपरेटिंग जो चार्जेस है मिनिमम देखने को मिला करते हैं हाइड्रो पावर प्लांट में। हाइड्रो पावर प्लांट में देखो सबसे हाईएस्ट जो देखने को मिला करते हैं वो देखने को मिलेंगे आपको फिर थर्मल में। हाईएस्ट तो यहां है, है जी, फिर हाई यहां भी है, यहां भी अच्छे खासे हाई मिल जाएंगे, लेकिन यहां पर लोवेस्ट है। अगर हम कैपिटल कॉस्ट की बात कर लें तो बेटा कैपिटल कॉस्ट के मामले में अगर बेटा हम कैपिटल कॉस्ट देखें तो कैपिटल कॉस्ट बेटा हाईएस्ट, क्योंकि बहुत ही एक्सपर्ट लोगों की जरूरत है और रिएक्टर डिजाइन करना है, तो बेटा यहां है, फिर इससे कम, फिर यहां पर हमें मिल जाएगी। देखिए यहां पर ये फर्स्ट हाईएस्ट यहां है, फिर दूसरे नंबर पर हमें देखने को ये मिलेगा, देन हमारा थर्मल चला जाएगा। अगर प्यारे बच्चों आप एफिशिएंसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, एफिशिएंसी पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेचारा बड़ा ही लाचार सा है, तो 30%, 29, 30, 35 ये रह जाता है बेचारा यहां पर। लेकिन बहुत अच्छी एफिशिएंसी देखने को मिल जाती है जी हाइड्रो में। देखिए न्यूक्लियर में कई जगह पर 70 मार्क के अप्रोक्स जो मिलेगी आपको, यहां पर भी बेटा 50 के अप्रोक्स मिल जाती है, यानी कि 50 से तो कम ही रह जाया करती है। ठीक है, तो क्या देंगे आंसर हम? हाइड्रो। देखो ये हाइड्रो से कई सारी चीजें रिलेट करके भी पूछ रहा है प्यारे बच्चों। इंपल्स टरबाइन के बारे में इंपल्स टरबाइन के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये हुआ करती है देखिए पेल्टन व्हील। ये कौन सी टरबाइन लिखा करते हैं प्यारे बच्चों? पेल्टन, जो कि होती है हाई हेड के लिए यूज। हाई हेड की बात करें तो 200 मीटर से ज्यादा जितने इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जा सकते वो पहुंचाएँगे भैया। ये इसके बाद में देखिए आती है हमारे पास में रिएक्शन टरबाइन। क्या आती है देखिए रिएक्शन टरबाइन। प्यारे बच्चों रिएक्शन टरबाइन जो रहती है एक होती है फ्रांसिस। जो फ्रांसिस होती है ये आपकी मीडियम के लिए, मीडियम हेड में मान लीजिए, यानी कि 30 से लेकर अपना 200 के बीच में आप मान सकते हैं, है जी। एक होती है फिर हमारी कैप्लन। तो कैप्लन जो होती है वो होती है लो हेड के लिए, लो हेड के लिए और लेस देन 30। प्रोपेलर आपके 70 तक यूज हो जाती है बेटा। रिएक्शन में हमें ड्राफ्ट ट्यूब लगाने की आवश्यकता पड़ा करती है। देखिए स्पेसिफिक स्पीड होती है बेटा, स्पेसिफिक स्पीड एन पी यहां पर हॉर्स पावर में है और जो हेड है 1.25। स्पेसिफिक स्पीड का मतलब ये होता है कि यूनिट पावर प्रोड्यूस्ड करने के लिए, यूनिट यानी कि एक हॉर्स पावर प्रोड्यूस करने के लिए एक मीटर हेड के लिए अगर हम जितनी भी गति हम पर हम चलाएँगे बेटा उसे कहा जाएगा स्पेसिफिक स्पीड। चलिए प्यारे बच्चों आ जाइए नेक्स्ट, जरा देखिएगा कि hot wire instrument, hot wire instrument का जो यूज हम किया करते हैं वो हम किसके लिए करते हैं, जल्दी से बताइएगा कि hot wire ammeter are used for measuring. Hot wire ammeter का प्रयोग मापने के लिए किया जाता है। चलिए प्यारे बच्चों आपको बताना चाहूंगा, देखिए जो हमारे पास में हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट हुआ करता है, जो हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट हुआ करता है, हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट करता क्या है देखिए जी, यहां से यदि हम I R M S दे दें, करंट I R M S, तो एक प्लेटिनम इरिडियम वायर आप लिया करते थे, प्लेटिनम इरिडियम वायर आप लिया करते थे। तो प्लेटिनम इरिडियम वायर में बेटा जो हीट हुआ करती है, heat proportional to I R M S square into R, यानी कि जो हीट है वो करंट के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हुआ करता था। और यहां पर बेटा याद रखिएगा जो डैम्पिंग आप यूज किया करते थे वो डैम्पिंग हुआ करती थी प्यारे बच्चों एडी करंट डैम्पिंग। दिमाग में रखिएगा यूज कर रहे हैं। देखिए एडी करंट डैम्पिंग, दिमाग में ये भी चीज सेट कर लीजिए, एडी करंट डैम्पिंग को बेटा बेस्ट डैम्पिंग की कैटेगरी में हम लोग रखते थे, है ना। ओके सर ठीक है, तो हम इसका यूज किया करते थे जनरली क्या, करंट को नापने के लिए, ना कि वोल्टेज को नापने के लिए, करंट को नापने के लिए। हाँ, तो हमने क्या कहा, नन ऑफ these यहां पर हमारा आएगा आंसर, नन ऑफ these. ये बहुत स्लजिश होता है, है ना, ये बहुत स्लो काम किया करता है, स्लजिश होता है। चलिए जी नेक्स्ट आ जाइए जरा, बड़ा ही छोटा सा सवाल है, सिंपल सा सवाल है, आंसर कीजिएगा बेटा क्या है। एक मोटर में, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, आंसर बोलो। Power output in a motor is 140 watt, input to the motor 176 including losses, then efficiency. जल्दी से बोलो एफिशिएंसी क्या टिक लगाने वाले हो। बड़ा ही सिंपल सा सवाल है, बड़ा ही सिंपल सा सवाल है, जल्दी से बोलो, बोलो जी जल्दी से, कितना कर रहे हो। हाँ, बहुत एसी डीसी, ये दोनों नापता दोनों को है, लेकिन नापता करंट को ही है। यहां पर आ जाइए जरा, देखिए जी एफिशिएंसी, एफिशिएंसी हुआ करती है पावर आउटपुट अपॉन में पावर इनपुट। क्या होती है? पावर आउटपुट अपॉन में पावर इनपुट। पावर आउटपुट बोले तो 140 और 176.84। अगर परसेंटेज में ले रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाय 100, तो प्यारे बच्चों हमें मिल गया 79 परसेंटेज। कितना मिल गया? 79 परसेंटेज मिल गया। ठीक है, बहुत ही सिंपल सवाल था, बीच बीच में सिंपल सवाल बिल्कुल मिल जाएंगे आपको। चलिए जी यहां आ जाइए बेटा, ये मैराथन सेशन सभी लोग अपना कंप्लीट करेंगे बढ़िया से, बहुत अच्छा रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस हैं ये 5-6 दिन तक मैराथन है और जो क्वेश्चंस का कलेक्शन है वो बहुत अच्छा है, पूरे सब्जेक्ट आपके कवर हो जाएंगे, टेक्निकल भी और नॉन टेक्निकल भी। जरा यहां पर आ जाइए, the ratio of energy produced in a given time to the maximum energy that could be produced. कहने का मतलब ये है कि एनर्जी प्रोड्यूस्ड और अपॉन में वो एनर्जी जो मैक्सिमम ये प्रोड्यूस्ड कर सकता है, ये क्या कहलाती है? देखिए maximum possible energy that can be produced. तो बेटा ये कहलाता है आपका, अगर याद हो तो प्लांट कैपेसिटी फैक्टर। क्या कहलाता है? Plant capacity factor. Direct definition दे दी।
कई बार देखो आपको ये भी देखने को मिल जाता है प्लांट कैपेसिटी फैक्टर बराबर में एवरेज लोड, कई बार देखो ध्यान से एवरेज लोड अपॉन में प्लांट कैपेसिटी, कई बार आपको ये भी देखने को मिल जाया करता है प्लांट कैपेसिटी फैक्टर बेटा। ठीक है जी, तो बढ़िया सवाल है, सिंपल सवाल है। चलिए यहां पर आ जाइएगा, यहां पर आ जाइए। देखिए बड़ा ही छोटा सा सवाल है और पावर सिस्टम से ठीक ठाक हम लोगों ने लिया है, जनरेशन से क्योंकि आता भी है, और सभी लोग लाइक शेयर करना ना भूले भाई, क्योंकि रात दिन मेहनत होती है आप लोगों के लिए, तो इतना हक बनता है। चलिए जी, the total unit consumed by the consumer in a day 340। बेटा इन ए डे, एक दिन में टोटल कितनी एनर्जी कंज्यूम्ड हुई है? 340। लोड फैक्टर को बताइए, और मैक्सिमम डिमांड जो दिया है ये दिया है 40 किलोवाट। बेटा हमने एक फॉर्मूला भी लिखवाया था वैसे, लोड फैक्टर बराबर में, लोड फैक्टर बराबर में एनर्जी, जितनी भी एनर्जी अपॉन में maximum demand into time. Units consumption ये दे दी एनर्जी, ओके कितनी थी? 340 था, ओके। मैक्सिमम डिमांड बोलो तो 40, ओके किलोवाट है, ठीक है चलेगा। आवर कितने हुआ करते हैं? 24 हुआ करते हैं। तो लोड फैक्टर बताइएगा, क्या करेंगे लोड फैक्टर? भाई देखो हम तुम्हारे ऊपर भरोसा कम करते हैं, हम तो अपनी कैलकुलेशन करके बताएंगे कि कितना होगा। कभी सब गड़बड़ करवा दो भाई, पूरे पेपर की पूरी वाट लग जाए फिर है। तो कितना आ गया जी? 0.35 बेटा, कितना आ गया? 0.35। कई बार देखो ये भी मिल जाता है आपको ना, ये भी यही फॉर्मूला है, units generated, units generated in time T hours बराबर में मैक्सिमम डिमांड गुणा लोड फैक्टर गुणा टाइम। तो ना डरना है, ना थकना है, ना रुकना है, आगे बढ़ते रहना है, मेहनत करते रहना है और तरक्की को हासिल करते रहो। वही है कि लाइफ में कुछ चीजें शॉर्टकट से नहीं मिला करती, मेहनत मेहनत और सिर्फ मेहनत से हर चीज संभव हो सकती है। चलिए, निम्न में से कौन सेल्फ स्टार्ट नहीं है? Which of the following is not self start. निम्न में से कौन सेल्फ स्टार्ट नहीं है? देखो squirrel cage induction motor self start होता है यार, कैसी बात कर रहे हो, बिल्कुल होता है। ओके, भले ही हम स्टार्टिंग टॉर्क कम लेते हो वो तो चलेगा, लेकिन होता है।
DC series motor self excited ही मोटर है, है जी, बहुत अच्छी बात है। Wound rotor induction motor wound rotor ही तो कहलाता है। स्लिप रिंग, अरे यही तो है जो स्लिप रिंग है। ओके सर, यही तो है जो स्लिप रिंग है। तो क्या नहीं है? सिंक्रोनस मोटर, ये सेल्फ स्टार्ट नहीं है। लेकिन याद रखिएगा कि डैम्पर वाइंडिंग की मदद से बेटा याद रखिए, इसीलिए मैक्सिमम जो सिंक्रोनस मोटर है वो होते हैं साइलेंट पोल टाइप। किस प्रकार के होते हैं? साइलेंट पोल टाइप हुआ करते हैं। इन्हीं में डैम्पर वाइंडिंग भरने की सुविधा हुआ करती है, याद रखना है। अगर डैम्पर वाइंडिंग हम भर दे साइलेंट में तो स्टार्ट एक इंडक्शन के तौर पर होता है। ओके, और भैया याद रखिए जैसे ही अब हम एक्साइटेशन लगाते हैं तो जंप करे और एंटर करेगा सिंक्रोनाइजेशन में। एंटर क्या करेगा? सिंक्रोनाइजेशन में। ओके चलिए जी, तो ये हो गया हमारा silent pole type, maximum synchronous motor मिलेंगे जी। चलो जी नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखो, which of the following device does not work on the principle of mutual induction. Mutual induction एक ऐसा फिनोमिना हुआ करता है, जैसे हमें नॉर्मली ये समझना है ना यार, हमारा काम तो इससे चल जाएगा। ओके सर, हमारा काम तो इससे चल जाएगा। जैसे हम ये कहें, देखो म्यूचुअल इंडक्शन ये है, आपने कोई करंट दिया, इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स हुआ, ओके यार ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स, और ये किसी दूसरी कॉइल में, ये किसी दूसरी कॉइल में अब क्या करें, यहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस्ड कर दे, किससे? म्यूचुअल इंडक्शन से। ठीक है, क्या प्रॉब्लम है? तो मोटर में भी देखा करते हो, है ना, मोटर में कौन कह रहा मोटर में नहीं, अरे यार मोटर यार तुम इंडक्शन ही ले लो, अरे इंडक्शन में नालायक हो, है मोटर, तो भाई इंडक्शन में आप स्टेटर पर देते हो सप्लाई, है जी, यहाँ है रोटर, ये क्या बना, सोच समझ के आंसर नहीं किया, यह है स्टेटर, देखो इंडक्शन कॉइल ये बना दी तो ठीक है, ये तो सही था, ट्रांसफार्मर भी पता है तुम्हें होता है। अब मोटर यहाँ पर जो रिजल्टेंट फ्लक्स है एनएस है, ये म्यूचुअल इंडक्शन से ही तो यहाँ पर एक रोटर वोल्टेज उत्पन्न हुआ करती थी, जिससे एक रोटर फ्लक्स उत्पन्न हुआ करता था, तो मोटर में कैसे नहीं करता? ये होती है रेजोनेंस बेस्ड एक तरह से, जैसे कोरोना वाले नहीं होते स्पार्किंग देखने को मिला करती है, तो ये होती है अपनी टेस्ला कॉइल। तो वो मेनली होती है, मेनली होती है चार्ज कैरियर्स के थ्रू, यानी कि टेस्ला कॉइल पर म्यूचुअल इंडक्शन सिद्धांत लगने वाला नहीं था। ओके जी, चलिए जी आगे बढ़ जाएँ क्या, बताइए। हाई टेंशन, बताइए भाई, high tension cable are generally used up to, high tension, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए। और थोड़ा कभी-कभी हमारे लिए शेयर भी कर दिया करो, ऐसी क्या नाराजगी है हमसे यार। हमने 2018 से तुम लोग के लिए पूरी टीम ने रात दिन मेहनत की, तो कभी-कभी शेयर भी कर दिया करो, हैं? ऐसी क्या नाराजगी है? ए भाई low tension cable, low tension cable ये करोगे? हाँ जी, जल्दी जल्दी से बताओ। नहीं पूरा पेपर है मेरा, 90 क्वेश्चन देख लो, हो गया। अरे 2-3 घंटे जितने देखो लो टेंशन ये हो गया। अब है देखो हाई टेंशन केबल। अभी सुपर टेंशन केबल अलग था, तो ये कितने तक था? 11 तक था। फिर सुपर टेंशन लोगे, हाँ भाई सुपर टेंशन, तब जाकर 11 से तुम चले जाओगे 33, फिर लोगे एक्स्ट्रा हाई टेंशन, फिर चले जाओगे 66, और फिर, फिर तो तुम ये एक्स्ट्रा सुपर हाई टेंशन फिर चले जाओगे आप इससे ज्यादा अपने लाइक 132। तो बताइए हाई टेंशन केबल कितने तक यूज करोगे यार तुम? यही तो है सेट जो बैठेगा। सुपर टेंशन होता है, सुपर टेंशन होता है फिर ये तो, ये तो सुपर टेंशन है दोस्त। ये था हमारा देखिए 11 केवी। चलिए जी 90 सवाल के पहले हम रोकेंगे नहीं क्लास को, एकदम मजेदार क्लास है, बहुत ही मजेदार, दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा। चलो जल्दी से आ जाओ। निम्नलिखित में कौन सा गैर रैखिक उपकरण नहीं है? Which of the following is not a non linear device? बोलो जल्दी से, जल्दी से बताइए। अरे हमने यूपीपीसीएल के लिए किताब अभी लॉन्च की भी तो थी, सीधे चले जाइए W W dot E A D books dot com पर चले जाइए, ओपन करिए, वहाँ देख लो जो भी देखना है यार। यहां आ जाओ जरा। निम्नलिखित में कौन सा नॉन लीनियर है? देखो बड़ा इंटरेस्टिंग है यार। इनकैंडेसेंट लैंप तो नॉन लीनियर था, थर्मिस्टर नॉन लीनियर है, डायोड नॉन लीनियर है, कैपेसिटर का नेचर हुआ करता है ऑलमोस्ट लीनियर। क्या होता है? लीनियर। आर एल सी ये सब लीनियर नहीं लिखा रखे तुम्हें, हैं? जैसे डायोड ये नॉन लीनियर जरूर है लेकिन एक्टिव की कैटेगरी में आया करता है, ये याद रखना जितने भी सेमीकंडक्टर होते हैं, है जी। हाँ वो बहुत बढ़िया, शानदार। चलो जी नेक्स्ट आ जाओ, बहुत ही बढ़िया सवाल है। देखो मैग्नेटिज्म में आगे हम चलते चलते, चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना। अरे कितने केवी के लिए कितना एकड़ जमीन वो भी है इसमें, टेंशन ना लो, वो सब है। 132 केवी 10 एकड़, 220 के लिए 20 एकड़, 440 के लिए 50 एकड़, सब है इसमें, टेंशन ना, कुछ ना कुछ आ ही जाएगा, कई सारे सेट है। और वो तो परसों ही करा रहा था मैं, एक RAMAN SIR यूट्यूब चैनल है, RAMAN SIR क्लासेस, तो उसे भी देख लिया करो। यहां आ जाओ, ये मैग्नेटिज्म का सवाल है। अरे 132 के लिए 10 एकड़, तो मैं लिखाया भी था अभी 2-3 दिन पहले, 220 के लिए 20 कर लो और फिर 440 के लिए तो सीधे 50 कर लो, ये इसमें काम चल जाएगा। बात ये नहीं थी दोस्त, बात तो ये बताओ, इसका सॉल्यूशन बताओ, ये छोड़ो तुम मुझे गुमराह ना करो, इस पर आ जाओ। बहुत ही प्यारा सवाल है। दी गई आकृति में वाइंडिंग में धारा है 3.2 और यदि वाइंडिंग में 7 टर्न है तो कोर की चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बताओ। बताओ जी। अरे भाई बच्चों, H बराबर में N I upon L नहीं लिखा रखा क्या? तो L होता है मैग्नेटिक फ्लक्स का प्रभावी पाथ। करो ना, अगर हिम्मत है तो करो। एन आई कितना है? 60 गुणा 3.2। अब बात आती है L के लिए। देखो जी L के लिए कैसे, कितने गड़बड़ कर रहे हो नालायको। 20 यहां से चले, देखो इसने पहले यहीं तक दी है और फिर यहां से ये दे दी, कितनी होगी 23, 20 और 3 23, और यहां से यहां 23 और 23 कितनी होगी 46। एल का मान 46 सेंटीमीटर नहीं लिखोगे क्या? जल्दी से शेयर करो, जल्दी से फटाफट। 46 सेंटीमीटर करोगे, ठीक है। 46 सेंटीमीटर को सीधे तुम मीटर में बदल दो, कितना आ गया 417.4 एम्पियर टर्न पर मीटर नहीं आएगा क्या बताओ? अरे यही तो आ रहा है ना, 417.4। बेटा ये उत्तर आएगा और बिल्कुल आएगा, गड़बड़ मत कर देना, ठीक है। देखो कई बार ऐसा भी सवाल है, ये भी इंपॉर्टेंट है यार बच्चों, कई बार ऐसा भी सवाल आ जाता है, फॉर्मूला तो इंपॉर्टेंट है ही, फिर याद रखो। ये आपने ये दिखाया जी और यहां से यहां आपने आर दिखा दिया है, तो कई बार इसके लिए कह देगा पॉइंट पी पर बताओ जी, तो एच बराबर में एन आई अपॉन में टू पाई आर। एन पता है क्या है? एन यहां पर जितनी बार ये चक्कर लगाएगा या जितनी बार ये टर्न को पूरा करेगा, ये भी होता है। फिर बेटा ये भी याद रखो, ये भी याद रखो जो बायो-सावर्ट लॉ है ना, बी बराबर में I D L sine theta by R square, आप ये लिखा करते हो। देखो तुम्हें एक बहुत मजेदार चीज बताता हूं, बायो-सावर्ट लॉ में प्यारी सी चीज बता दूं जो पेपर में बहुत फंस रही है। हो ये रहा है कि ये ना ये दे रहा है कि एक वृत्ताकार ये था जिसकी रेडियस थी यार आर, है ना, एक सर्कुलर पाथ दे दिया, सर 20 सेंटीमीटर को पूरा कंसिडर करेंगे। इसने जो तुम लॉजिक लगा रहे हैं ना, इसने यहाँ से तो दिया ही नहीं, इसने पहले ही यहाँ से दिया है, यहाँ इसे साइड छोड़ के दिया है। आपने लेक्चर को ध्यान से नहीं देखा, भावनात्मक हो गए तुम। देखो बहुत ही प्यारा सा सवाल है, क्या देखो ये कह रहा है कि सेंटर पर, सेंटर पर डेंसिटी दो, तो इसमें करंट कितना दोस्त, आई, बी बराबर में, बी बराबर में आई बाई टू आर, कितना, कितना एन आई भाई, भाई बच्चे गलती ये कर रहे हैं ना, टू पाई are ठोक के आ रहे हैं फोन में। अबे नालायको टू पाई are नहीं करना, ये था एक के लिए, अगर एन हो तो बी बराबर में एन आई अपॉन में two R only, two pi R नहीं करना, ठीक है, टू पाई are नहीं करना। तो क्या लिखते तुम कि एन आई बाई सिंपली ये लिख लेते कि भाई टू are, ये जरूरी है, अपॉन में टू पाई are नहीं, सिर्फ और सिर्फ टू are करते, ठीक है भाई। ये अपने दिमाग में सेट कर लेना कि अपॉन में टू पाई नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ टू are लिखेंगे। चलो भाई बच्चों नेक्स्ट आ जाओ। देखो जी बहुत ही प्यारा सा सवाल है। अब देखो तुम्हारी नॉलेज क्या है, जरा धमाल कर दो अपनी नॉलेज से, पढ़ो जरा सवाल क्या है, जरा देखो सवाल क्या है। एक 4 पोल 20 किलोवाट 200 वोल्ट वेव, पकड़ लो इसे वेव को, वेव वाउंड है और डीसी शंट जनरेटर था। Current in each parallel path will be, बताओ current in each parallel path will be, बताइए जी। सचिन कुमार बर्मन जी कह रहे हैं क्यों, क्यों का कारण बताएँगे। पुरानी लेक्चर्स को देखो, क्लास को देखो, पूरी डेरिवेशन होती है, ऐसे नहीं कि कुछ भी कुछ भी भिड़ा दो, प्रॉपर डेरिवेशन करा रखे इन चीजों की। देखो जी वेव वाइंडिंग है, वेव में पैरेलल पाथ है ए बराबर 2, टोटल आर्मेचर करंट निकालेंगे, टोटल आर्मेचर करंट आ जाएगा देखो कहां से भाई, आई बराबर में पावर अपॉन में वोल्टेज, ठीक है भाई कर लिया, पावर 20, ठीक है जी, वोल्टेज 200, कितना आ गया 100 आ गया सर, टोटल 100, 100 आ गया भाई बच्चों, 100, 100 आया। अब देखो यार कितनी जगह है वेव में, सिर्फ दो जगह, ये टोटल कितना है 100 एम्पियर, यहां कितना 50 एम्पियर, यहां भी कितना होगा 50 एम्पियर। वेव में आंसर था ये। अगर यहीं पर एग्जामिनर खेलिए खेलता आपसे, देखो क्या खेल खेलता, अगर ये लैप लिख देता, प्लीज देखो concentrate concentrate concentrate, focus focus focus, अगर ये अगर ये लैप लिख देता तो तब पैरेलल पाथ होते ए बराबर पी के बराबर और होते चार, तो ये टोटल जो हंड्रेड था ये बढ़ता एक दो तीन और चार जगह, तब कितना आता प्रत्येक में पच्चीस एम्पियर। तो लैप के लिए आता बेटा पच्चीस एम्पियर। बताइए समझ पाए हो कि नहीं, कहाँ गलती हो रही है? कुछ तो लैप होता तो पच्चीस एम्पियर करते और वेव है तो पचास। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। चलिए जी, chemical, chemical characteristics of DC motor is the plot drawn between. बेटा बताइए जरा, chemical mechanical characteristics of DC motor is the plot draw between. Mechanical, mechanical quantity कौन कौन सी होती है? मैकेनिकल क्वांटिटी कौन कौन सी होती है जल्दी से बोलो। मैकेनिकल क्वांटिटी हुआ करती है टॉर्क और स्पीड, ये होती है मैकेनिकल क्वांटिटी। देखिए ये electrical रिलेशन था, मैकेनिकल और electrical रिलेशन था, मैकेनिकल और electrical. तो मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स खींची जाती है एन और टीए के बीच में। याद रखो अगर बेटा डीसी शंट मोटर है, अगर डीसी शंट मोटर है तो रिलेशन होगा सीधे सीधे ये रिलेशन होगा ये। और प्यारे बच्चों अगर डीसी सीरीज मोटर है, अगर डीसी सीरीज मोटर है तो आपको बता दूँ रिलेशन सीधे सीधे ये था और कुछ नहीं। ओके जी, रिलेशन ये था, यानी कि शंट के लिए जब बनाओगे तो आपको दिखेगा ऑलमोस्ट ये नीचे थोड़ा गिरता हुआ, ये स्पीड था, ये टॉर्क था ऑलमोस्ट कांस्टेंट। लेकिन अगर आप सीरीज के लिए बनाओगे तो दिखेगा कुछ ऐसा। ये दिमाग में सेट कर लो, क्या है, स्पीड और टॉर्क। चलिए जी, देखिए कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर, पहली चीज तो ये बता दूँ आपको कि प्यारे बच्चों कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर या ट्रांसड्यूसर जो हम डिनोट करते हैं, ये किसी भी, इसे दूसरा नाम तो पिकअप कहते हैं, और किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को electrical में बदलने की व्यवस्था वहाँ होती है। किसी भी नॉन electrical क्वांटिटी को इजीली बेटा ये electrical में बदल देता है। क्या? ट्रांसड्यूसर। हमारे पास में ट्रांसड्यूसर बेटा अलग-अलग है, जैसे रजिस्टिव ट्रांसड्यूसर भी होता है, कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर भी होता है। देखिए कैपेसिटर में चार्ज स्टोर होने की, डिस्चार्ज होने की व्यवस्था है, तो हमेशा याद रखिएगा कि कैपेसिटर स्टैटिक चार्जेस या स्टैटिक को, स्टैटिक चार्जेस को तो मेजर करने का काम कर ही सकता था, लेकिन साथ में यह भी देखिएगा कि यदि हम लोग कैपेसिटर को देखें तो बेटा एक हमारा रोटेशनली टाइप कैपेसिटर, या जिसमें हम लोग प्लेट, जैसे मैं ये कहूँ कि ये कैपेसिटर बनाया हमने, ये कैपेसिटर बना लिया और इस पर कुछ डिस्प्लेसमेंट हम लोग लगाने लग जाएँ, तो कैपेसिटर जनरली डिस्प्लेसमेंट यानी कि डायनामिक मेजरमेंट करने का भी काम किया करता है। हमेशा याद रखिए कैपेसिटिव टाइप ट्रांसड्यूसर ये हमारा स्टैटिक और डायनामिक दोनों प्रकार के चीजों को नाप सकता है। स्टैटिक कहां से सर? स्टैटिक का मतलब था जी चार्ज जैसे क्वांटिटी से, और डायनामिक का मतलब था बेटा यहां पर क्लियरली डिस्प्लेसमेंट से। देखो जैसे हमने ट्रांसड्यूसर की चर्चा की है तो आपका थोड़ा सा ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा बेटा। जैसे हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट लिखा करते हैं, जैसे हम लोग लीनियर डिस्प्लेसमेंट लिखा करते हैं, तो लीनियर डिस्प्लेसमेंट के लिए कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर तो चलो ठीक था, है जी, लेकिन बहुत ही फेमस जो ट्रांसड्यूसर्स हुए हैं बेटा उनमें से कुछ इस प्रकार हुआ करते हैं। एक को हम कहते हैं पोटेंशियोमीटर, एक को हम क्या कहते हैं पोटेंशियोमीटर। बेटा दूसरा जो हमारा बहुत ही फेमस हुआ है, ये हमारा ये भी हुआ है, देखिए Hall effect type transducer. Hall effect type transducer की एक बहुत ही फेमस चीज ये रही है कि ये मेजोरिटी चार्ज कैरियर को कैलकुलेट करने का काम तो करता ही है, साथ में बेटा ये मैग्नेटिक मीटर के रूप में भी इस्तेमाल किया गया है। साथ में ऑल ऑफ the above क्या है ना, बेस्ट ये हो गया था हमारा ना, बहुत स्टैटिक और डायनामिक मेजरमेंट ना, ये तो फिर रिपीट ही हो रहा था एक्चुअली, वो नन ऑफ this था, अभी सही कर लेंगे। फिर तीसरा हमारा था एलवीडीटी, तीसरा हमारा था ये एलवीडीटी, तो ये भी हमारे लिए बड़ा फेमस हुआ जी। हाँ डीबीओ बाय चांस की बात है, मैं तो बता ही रहा था आपको कि वो गलती से हो गया यहाँ। तो पोटेंशियोमीटर, हॉल इफेक्ट और एलवीडीटी। अब देखिए जी, जैसे हम लोग पीजो इलेक्ट्रिक की बात किया करते हैं, पीजो इलेक्ट्रिक, या ये कह लें कि मेजरमेंट ऑफ, कुछ ये लिख लें कि measurement of, measurement of force pressure, measurement of force pressure stress strain, measurement of force pressure stress और स्ट्रेन। तो बेटा यहां भी दो हो जाया करते हैं। देखो क्या क्या, एक होता है स्ट्रेन गेज। स्ट्रेन गेज का दूसरा नाम देखिए कितना प्यारा नाम है बेटा इसका, piezo resistive transducer. Piezo resistive transducer इसका दूसरा नाम है।
ओके सर, फिर दूसरा बेटा इसमें हुआ करता है piezo electric, piezo electric transducer. Piezo electric transducer की जो पहचान है इसे हल्के में मत लीजिएगा साहब, ये हमारा एक्टिव ट्रांसड्यूसर की कैटेगरी में भी आता है, ये हमारा एक्टिव ट्रांसड्यूसर भी हुआ करता है। साथ में इसमें कुछ बहुत ही barium titanite, barium titanite, Rochelle salt, quartz, ये बहुत ही फेमस मटेरियल बेटा यहां पर सुनने को मिल जाते हैं। स्ट्रेन गेज में बड़ी प्यारी चीज आती है, देखिए गेज फैक्टर, गेज फैक्टर जो हमें मिला करता है ये मिल जाता है हम लोगों को डेल आर अपॉन are और डेल एल अपॉन में एल। बेटा del L upon L actually कहलाता है स्ट्रेन, तो गेज फैक्टर हम लोगों को ये मिल जाया करता है। साथ में आप लोगों को ये भी बता दूं कि देखिए गेज फैक्टर बराबर में one plus two nu, nu कहलाता है Poisson's ratio. Okay, Poisson's ratio देखिए बेटा क्या होता है, पॉइजन्स रेशियो होता है minus del D upon D upon del L upon L, change in diameter with respect to original diameter या change in length with respect to original length. यहीं से बेटा हमें दिमाग में आता है देखिए कि हम जब टेम्परेचर को नापा करते हैं, जब टेम्परेचर को नापा करते हैं बेटा तो UPMRC जैसे एग्जाम में ये चीजें ज्यादा थोड़ी सी कभी-कभी वेटेज रख लेती है, दो चार चीजें एक्स्ट्रा इसीलिए बताकर चल रहा हूं। देखिए यहां पर यह दिमाग में रखिएगा कि जब हम टेम्परेचर की बात करते हैं, एक होता है आरटीडी बेटा, रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर इसे क्या कहा जाता है, और ये हमारा 600 तक टेम्परेचर को नाप लेता है। एक प्यारे बच्चों थर्मिस्टर हुआ करता है जो निगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट रखा करता है और माइनस के माइनस से माइनस रेंज से माइनस के 100 से यार ऑलमोस्ट प्लस के 250 तक नापने का काम ये कर लेता है। बेटा एक थर्मोकपल हुआ करता है, थर्मोकपल जो नापता है ये लगभग 1500 डिग्री तक नापने का काम करता है। और एक होता है ऑप्टिकल पायरोमीटर बेटा, ऑप्टिकल पायरोमीटर जो हुआ करता है ये लगभग 5000 तक टेम्परेचर को नापता है, जैसे बॉयलर या फिर इलेक्ट्रिक फर्नेस बेटा, ठीक है। अब देखिए कुछ ऐसी भी चीजें हैं जैसे हम लोग बात करते हो मेजरमेंट ऑफ वाइब्रेशन, जैसे हम बात कर रहे हैं बेटा मेजरमेंट ऑफ वाइब्रेशन, जैसे वाइब्रेशन की बात हम कर रहे हैं तो यहां पर हमारे लिए हो जाता है एक्सेलरोमीटर भी एक अच्छा ऑप्शन हम यूज किया करते हैं एक्सेलरेशन यानी कि एक्सेलरोमीटर। एक्सेलरोमीटर में भी है जी एक जियो फोन, हाँ जी, तो ये यूज क्या करते हैं हम लोग एक्सेलरोमीटर भी, ठीक है जी। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें इनको दिमाग में रखिएगा। चलिए जी यहां पर आ जाइए, बड़ा ही अच्छा सवाल है बेटा, हो सके तो एक बार जरा शेयर वेयर ठोक दिया करो, हैं जी, ए, जल्दी से आंसर। ए वो थर्मोकपल में टेम्परेचर नापने के, तुम थर्मोकपल इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहे हो नालायक, अप टू 50 मेगाहर्ट्ज वो इंस्ट्रूमेंट था दोस्त। यहां आ जाओ, देखो यार जो एल जी होता है उसके चांस सबसे ज्यादा है, तो बी का 1 ढूंढ लीजिए, उसके बाद जो चांसेस रहेगा वो रहने वाला है एल एल का, उसके बाद देख लो एल एल जी का चांस, और उसके बाद रहेगा थ्री फेज फोल्ड का चांस। इसे मिला लो जी, ए का 4 आना चाहिए किस किस में है, तो ए का 4 इनमें सब में दे दिया। अब बी का 1 ढूंढो किस में है, तो ये गलत ये गलत। अब आगे चले, सी का 3 किसमें है, सी का 3 इसमें आ गया और डी का 2 बेटा, तो ये मिल गया हमें। देखिए यहां पर करेक्ट ऑप्शन क्या मिला बेटा, ए मिला। जैसे बेटा हम लोग फॉल्ट एनालिसिस की बात किया करते हैं, तो प्यारे बच्चों एलजी फॉल्ट की पहचान देखिए क्या हुई है। ऑल द सीक्वेंस, क्या कहते हैं कि सभी जो सीक्वेंस होते हैं, सभी जो सीक्वेंस होते हैं वो बराबर होते हैं, और I F by three आप लिखा करते हो। All the sequence connected in series, क्या बेटा सीरीज में जुड़ी होती है सभी सीक्वेंस। याद ये रखें कि देखिए I F बराबर में थ्री ई अपॉन में Z one plus Z two plus में जेड नॉट प्लस में थ्री जेड एन बेटा ये हो जाता है। बताइए होता है कि नहीं, बताइए होता है कि नहीं। फिर देखिए प्यारे बच्चों एल एल फोल्ड का थोड़ा सा ऑपरेशन तो बनता ही है। I are not यहां पर जीरो हमें मिल जाया करता है और I R one और बराबर में मिल जाता है माइनस के I R to. यहां से हमें पता चलता है कि पॉजिटिव और निगेटिव सीक्वेंस एक दूसरे के साथ में सीरीज अपोजिशन में जुड़े होते हैं, है ना। अब यहां पर चलिएगा, देखिए यहां हमें मिलते हैं I F जो मिला करता है बेटा रूट थ्री ई अपॉन में बेटा Z one plus Z two plus में जेड एफ। बेटा यहां से हमें पता चल जाता है कि देखिए जीरो सीक्वेंस जो होता है ये एब्सेंट हुआ करता है कहां पर, एल एल फॉल्ट में। प्यारे बच्चों डबल लाइन टू ग्राउंड में देखिएगा क्या पहचान बनी है। यहां पर जो रिलेशन बनता है I R one बराबर में minus I R naught plus में I R to, बेटा हम ये लिख लेते हैं। यहां से हमें पता ये भी चलता है देखिए कि ऑल द सीक्वेंस, यहां क्या कहते हैं कि all sequence connected in parallel, क्या कहते हैं कि all sequence connected in parallel, connected in parallel. Okay जी, ठीक है, all sequence connected in parallel. और बेटा यहां से हमें मिलता है थ्री I are not, ये हमें मिल जाता है सॉल्यूशन करके। फिर चलेंगे बेटा, देखिए थ्री फेज फॉल्ट की जो पहचान हुई है, पहचान जो हुई है ये हम रखते हैं ई अपॉन में जेड। क्या रखते हैं? ई अपॉन में जेड। और यहां पर all sequence of voltage V R one, V R two, V R naught is equal to zero. फिर दिमाग में ये भी चीज सेट होनी चाहिए, दिमाग में ये भी चीज सेट होनी चाहिए कि short circuit current my dear student full load current hundred upon percentage X लिखा करते हो कि नहीं बेटा। यहीं से हमें पता चलती है कि शॉर्ट सर्किट केवीए या एमवीए यहां से हमारे पास आ जाती है base KVA, base KVA into hundred upon में परसेंटेज एक्स। बेटा ये सब कहानी हमारी होती है फॉल्ट की, बहुत ही खास और इंपॉर्टेंट। ओके चलिए जी बेटा, मोस्ट सेवेरे फॉल्ट की अलग अलग स्थितियां और कंडीशन है, और ये हमने अपने डिटेल वाले कोर्स में बेटा पढ़ाया भी था, कई बार तो हमने यूट्यूब पर भी जिक्र किया था। तो अलग अलग कंडीशन होती है, रटवाने की चीज नहीं थी वो। तो एक ऐसी कंडीशन थी जहां पर लाइन टू ग्राउंड भी टफ या कहें कि बहुत ही सवेरे था, और एक ऐसी थी जो थ्री फेज था जी, है। तो ये सब हमने पढ़ा रखी है चीजें ना। यहां आ जाइए जरा कि which of the following paramagnetic material, निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय पदार्थ है। तो मैंने याद रखने का अपने बच्चों को एक तरीका ये सिखाया था कि जिसमें एक आवाज आए, इम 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 वाली आवाज आए, तो वो होता है हमारा <clears throat> वो होता है हमारा जी पैरामैग्नेटिक। My dear paramagnetic एक ऐसे मटेरियल होते हैं जिनमें हमारी जो रिलेटिव परमेबिलिटी होती है वो स्लाइटली ग्रेटर देन वन हुआ करती है, और जो ससेप्टेबिलिटी हुआ करती है, ससेप्टेबिलिटी हुआ करती है म्यू आर माइनस वन, तो पॉजिटिव तो रहती है बट वेरी स्मॉल रहती है, बट वेरी स्मॉल रहती है। प्यारे बच्चों ससेप्टेबिलिटी की कोई यूनिट नहीं हुआ करती, intensity of magnetization upon H कोई यूनिट नहीं हुआ करती है। दिमाग में सेट हो जाना चाहिए, आपके दिमाग में सेट रहना चाहिए। तो देखिए सोडियम, प्लेटिनम, ऑक्सीजन ये हमारे होते हैं सभी पैरामैग्नेटिक मटेरियल। क्या होते हैं? Paramagnetic material. Okay, ये देखो दो तीन चीजें और याद रखिएगा बेटा, जैसे ये भी बहुत ज्यादा पूछता है डाया के लिए, जैसे ये डाया मैग्नेटिक मटेरियल है, कॉपर वॉपर ये सब डायामैग्नेटिक मटेरियल की कैटेगरी में ही है हमारे। देखो जैसे डायामैग्नेटिक मटेरियल है तो जो म्यू आर होता है बेटा ये एक से कम है, ओके, तो फिर ससेप्टेबिलिटी तो निगेटिव आना तय है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। डायामैग्नेटिक एक्चुअली वो मटेरियल होते हैं जो मैग्नेट से बेटा रिपेल करते हैं, ओके, जो मैग्नेट से रिपेल किया करते हैं, अपने दिमाग में रखेंगे सेटिन है, ओके। चलिए बेटा यहां जाइए, देखिए which gauge wire is used for earthing of houses. अपने घरों में जब हम अर्थिंग करने की बात करते हैं तो बताइए किस गेज को इस्तेमाल किया करते हैं। और आपके जब हम अर्थिंग से संबंधित चीजों को लिखा भी रहे थे और हमने कहा था कि भैया 14 स्टैंडर्ड वायर गेज, देखिए बेटा स्टैंडर्ड वायर गेज हमेशा याद रखिए डायामीटर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ करता है। क्या हुआ करता है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ करता है। 14 स्टैंडर्ड वायर गेज। अगर हम अर्थिंग की बात करने लगे तो बेटा कुछ ऐसे सवाल है जो बहुत ही मोस्टली रिपीटेड सवाल है बेटा मेरे बच्चों। देखो क्या यार सबसे ज्यादा जो रिलेट कर रहे हैं एग्जाम से, प्लेट अर्थिंग तो भयंकर पूछ रहा है भाई। और प्लेट अर्थिंग में देखो ये इसलिए रिजल्ट तो बहुत बेस्ट है लेकिन महंगा है। अब क्या क्या पूछ रहा है, 60, ये प्लेट के साइज को 60 सेंटीमीटर 60 गुणा 3.17, ये बेटा एमएम में, ये कॉपर की प्लेट का साइज है 60 सेंटीमीटर और 60 सेंटीमीटर गुणा 6.18, चलेगा 6 भी चलेगा कोई दिक्कत नहीं, ये जीआई का है। अगर नॉर्मल आयरन लिखने लग जाए ना, नॉर्मल आयरन लिखने लग जाए तो ये 10 एमएम लिखेगा। ये सिर्फ क्या है आयरन। एक तो ये बड़ा ही फेमस है, बहुत पूछ रहा है भाई इसे। कॉपर, कॉपर एल्यूमिनियम ये भी तो है मैटर, जीआई। अब देखो जी ये हमारा नेक्स्ट ये था। देखो जैसे हम लोग स्ट्रिप अर्थिंग करेंगे ना, जैसे स्ट्रिप अर्थिंग करते हैं एक्चुअली इसे कई बार हम सब स्टेशन और जनरेटिंग स्टेशन में क्या करते हैं, इसे हम अर्थ शील्डिंग के नाम से भी जाना जाता है कई जगह पर। तो यहां कॉपर का 1.6 आ जाता है, ठीक है चलेगा ये, लेकिन एमएम में लिखेंगे इसे, एमएम में। अगर हम जैसे ये हमारा तब है जब हम जीआई में चले जाएंगे, है जी, तो ये बहुत ही कॉमन चीज है। जैसे हम बेटा पाइप अर्थिंग क्या करते हैं ना, पाइप में तो पहले हम लोग देखो हम क्या कहते हैं, लगभग 5 मीटर गहराई में है ना, कितने एमएम यार, 38 एमएम, ये सारी चीजें लिखनी चाहिए आपको ना। 38 एमएम का पाइप डालते हैं जिसमें 12 एमएम के हम छेद काटते हैं, होते हैं ना, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेटा। अर्थिंग अपने घर या बिल्डिंग से बेटा हम लोग करते हैं 1.5 मीटर की दूरी पर। रोड अर्थिंग को फायर या केमिकल अर्थिंग के नाम से भी जाना जाता है, ये पॉइंट याद होने चाहिए आपको, है जी। चलिए जी नेक्स्ट चलेंगे बेटा, देखिए क्या है, देखिए सवाल को पढ़िएगा और आंसर करिएगा।
सवाल को पढ़िएगा, आंसर करिएगा और शेयर करने में कंजूसी ना करे, नहीं तो मार पड़ना तय है। शेयर करने में कोई कंजूसी नहीं करेगा। हम्म बताइए, इफ द इंटरनल, हाँ जी देखो, if the internal sheet radius and radius of core, देखो कुछ ऐसा दे रखा है, ये दे रखा है, यहां से ये दे रखा है टोटल 2.4 सेंटीमीटर और ये दे रखा है 1.3 सेंटीमीटर। ये कह रहा है कि इंसुलेशन थिकनेस बताइए। पाइप अर्थिंग 5 नहीं, गलत जा रहे हो, पाइप अर्थिंग बेटा 5 मीटर गहराई में करते हैं, 38 एमएम का नीचे पाइप रखते हैं, उसके ऊपर फिर उन्नीस बारह दशमलव सात एम एम मिलाते हैं, बारह दशमलव सात वाले तार डालते हैं, 19 एमएम वालों को हम पानी डालने में भी इस्तेमाल किया करते हैं, समझे, सब बढ़ा रखा हमने। देखो तो ये कह रहा है यही तो है इंसुलेशन, तो इंसुलेशन की थिकनेस कितनी है, 2.4 में से सीधा 1.3 घटा दो तो 1.1 सेंटीमीटर, यही तो है सवाल। बस लिख ज्यादा बढ़ा दिया, बच्चे को लगा पता नहीं क्या चक्कर है जी, है जी, बच्चे को लगा पता नहीं कितना मुश्किल सवाल पूछ लिया, तो ये आ गया 1.1 सेंटीमीटर। चलिए बेटा नेक्स्ट आ जाइएगा जरा, देखिए calculate the, calculate the time period of the given signal below. Given signal कोई और नहीं, देखे IT का जो ये सिग्नल दिया है इसके लिए आपको टाइम पीरियड लिखना है। तो बेटा जैसे ही हम इसे कंपेयर कर रहे हैं, ओमेगा बराबर में हमें इक्कीस अट्ठानवे मिला, यानी कि हम लिखते हैं टू पाई बाई टी, तो हमें टी बराबर में सिक्स पॉइंट टू एट बटे में इक्कीस अट्ठानवे मिल गया जी। अब बताइए जी टाइम पीरियड फिर हम लोग क्या लिख लें, है ना। शेयर वेयर जरूर करते रहे, ऐसी कोई नाराजगी है तो बिल्कुल बताइए, है जी। लेकिन हमारी इसे नाराजगी क्या भाई, बस यही है कि पढ़ने को बोल देते हैं आपको, बाकी तो देखो कुछ है नहीं भाई ऐसा कि नाराज रहो। तो ये मिल जाएगा दशमलव जीरो जीरो टू एट, ये मिल जाएगा दशमलव जीरो जीरो टू एट और सेकेंड। बताओ जी कितना आ गया है जी, दशमलव जीरो जीरो टू, ये मिला हमें इतना सेकेंड, 6.28 अपॉन में ये हो गया जी इक्कीस अट्ठानवे।
है? तो ये आ गया आंसर देखो, इतना सेकंड। अगर इसे मिली में लिखें तो जब मिली में लिखोगे, ये देखना भाई बच्चों, जब आप मिली में लिखोगे, जरा ये देखना, यही तो हम कह रहे हैं कि देख लो यार, देख लो भाई, देख लो, देख लो, देख लो, तो इसे आप लिखते 2.8 मिली सेकेंड। ये है क्या इसमें, ये बताओ, ये है क्या इसमें? 2.8 मिली सेकेंड है क्या बताओ? यही तो कहते हैं मूर्खता। देखो ना, अपने एटीट्यूड को एक तो जमीन पे लाओ, है ना, एक तो जमीन पे ले आओ अपने एटीट्यूड को। आप लोग सवाल को ना इतना हल्के में ले रहे हो, देखो कि छोड़ो ना, छोड़ो, इसका तो ये हो गया यार, नंबर तो डी को मार्क करने के भी यही मिलते ना। 0.28 मिली सेकेंड कैसे आया बताओ आप भाई? 2198 बराबर आप ओमेगा बराबर में 2 पाई बाई टी तो लिखा करते हो, तो टी बराबर 2 पाई भाई दो गुणा लो, और बताऊं क्या भाई, इसे 6.28 लिखते हैं, बटे में इक्कीस अट्ठानवे। जब आप डिवाइड कर रहे हो, जब आप डिवाइड कर रहे हो यार, तो दशमलव जीरो जीरो यही तो मिल रहा है आपको। कितनी बार जीरो मिल रहा है? दशमलव जीरो जीरो टू एट फाइव ये मिला। अब इसे आप लिख सकते हो 2.8 मिली सेकेंड। तो इसमें दिया है क्या कुछ? ऑप्शन था बेटा ये, और तुम पता नहीं कौन से दौर में चल रहे हो यार। ऑप्शन तो डी था। अरे भाई दोस्त, डी का भी बराबर महत्व है, तुम इसे सीरियस ले क्यों नहीं रहे हो? आप रियली में खुद के दुश्मन खुद बने हुए हो। आपने बहुत सारी चीजें पढ़ ली, सीख ली, लेकिन खुद के दुश्मन खुद हो। मार्क वही करना है, बस कुछ भी मार्क करके चलना है जी भाई, ऐसे नहीं काम चलता। देखो ये दिया है जी, चलिए डिजिटल की सैर करने निकलते हैं भाई। डिजिटल की सैर करने निकले तो हमें दिया है 304, ये दे दिया 8 और ये दे दिया यहां पर सामने है देखिए डेसिबल, तो 0 1 2, 3 गुणा 8 की घात 2 हो गई, ये तो 0 है इसको छोड़ दिया, 4 गुणा 8 की घात 0, 3 गुणा अट्ठोठी चौसठ प्लस में 4, तीन चौक बारह, तीन छंग अट्ठारह और एक उन्नीस प्लस में 4, बेटा कितना 196 और 10। बताइए ये आएगा कि नहीं, बताइए आएगा कि नहीं आएगा? तो ये रहा देखा आपका 196, ये रहा आपका 196। कोई भी सवाल में स्ट्रेट फॉरवर्ड चीजें नहीं दी है, बड़ी घुमा फिरा के दी है। आप लोगों का पेशेंस लेवल देखो ना, पेशेंस लेवल चेक हो जाता है। आप लोगों में एक घंटा भी ढंग से बैठने का पेशेंस नहीं है।
तो एग्जाम हॉल में भी तुम्हारी यही खुरापाती रहती है फिर। अरे ढंग से पेशेंसफुली एक पेपर सेट को तो सॉल्व करिए सबके सब बैठकर। जब आप एक पेपर एक पेपर को ढंग से सॉल्व नहीं कर सकते बैठ के, तो एग्जाम हॉल में कैसे आप पेशेंस बना के रखोगे, हैं? बताइए जी। एक common, a common base configuration of, देखो कॉमन बेस हमने क्या कहा, common base configuration of PNP transistor analogous to JFT. तो जैसे कॉमन बेस है, जैसे कॉमन बेस था, इसमें क्या हो जाएगा, गेट हो जाएगा यार। ये तो कॉमन गेट ढूंढो इसमें क्या है, तो ये रहा देखिए कॉमन गेट। क्योंकि देखो यार जो जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर है, याद रखना बेटा, जो हमारा बीजेटी था ना, बायोपोलर ये जरूर था, है जी, बायोपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, क्योंकि होल्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों ही के दोनों प्रकार के चार्ज कैरियर के कारण अपना करंट बह रहा था। चलो जी, हमने कहा बहुत अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ तीन टर्मिनल ये थे, एमिटर, बेस और कलेक्टर। और जब हम लोग बात ये कर रहे हैं कि JFET junction field effect transistor, तो यहां पर हमें देखने को मिल रहे हैं कि सोर्स, गेट और ड्रेन ये मिल गए। तो ये कॉमन बेस, कॉमन गेट, ये याद रखिएगा, ये करंट कंट्रोल डिवाइस थे, तो ये वोल्टेज कंट्रोल्ड डिवाइस हुआ करता है। ठीक है जी, चलो भाई बच्चों नेक्स्ट आ जाओ, ये नेक्स्ट आ जाओ जरा। जेएफईटी जब आप पढ़ते हो, in a junction field effect transistor IDSS is known as, देखो पहली चीज तो आपको एक चीज बता दूं, आईडी बराबर में IDSS one minus gate to source VGS upon में वीपी का स्क्वायर, ये हुआ करता है। देखो जो एक चीज दिमाग में रखिए बेटा कि जब हम लोग यहां से ये कहते हैं कि भाई देखो एक ऐसा वोल्टेज लेवल जब ये आ गया I D S S constant बन गया, is called a pinch off voltage, और तब देखने को मिला करता है जब बेटा आप ये कहें कि गेट को आप लोगों ने बना दिया देखिए शॉर्टेड, तो हम ड्रेन टू सोर्स करंट है, बिल्कुल है। इसे जनरली हम लोग सेचुरेशन करंट के नाम से जानते हैं दोस्त, drain to source saturation current. Okay जी, ठीक है जी। तो ये तब है drain to source current with gate open नहीं शॉर्टेड, तो ये हो जाएगा गेट शॉर्टेड करके यहां पर drain to source saturation current है कि नहीं। बेसिक बेसिक चीजें हैं यार।
चलिए जी नेक्स्ट में देखो यार यहां से ना, क्योंकि अभी यूपी आर्मी भले टीजी टू में भी आया, ये सिंबल्स भी पूछ रहा है यार, ये दिमाग में रखो। जैसे ना हम ये बात करते हैं, ये ज्यादातर पूछ रहा है आजकल ऊट पटांग चीजें, गेट है ये अगर एक साथ ये है, जैसे ये ड्रेन था, ये सोर्स है ना, ये सबस्टेंस, ये ऐसे होता है। जैसे हम ये बात करें ये बाहर की तरफ है, जैसे एक लाइन था तो ये समझ लो कि ये डिप्लीशन टाइप है। अगर ये बाहर है तो समझ लो ये पी चैनल था, ठीक है। अगर ये अंदर होता तो ये समझ लो कि एन, एन मतलब अंदर आएगा तो ये एन टाइप था। अगर ये ऐसे दे रहा है तो समझ लो भाई फिर तो मजा आ गया तुम्हारा, फिर ये रहेगा इस प्रकार का। अगर ये रहेगा फिर इनहेंसमेंट, क्या इनहेंसमेंट टाइप, करंट बाहर को दिखेगा तो पी, अंदर को दिखेगा तो एन। ये बहुत जरूरी है, दिमाग में सेट रखो ना इन चीजों को। देखो जब हम ये भी पढ़ते हैं कि डिप्लीशन टाइप मॉसफेट तो दोनों मोड में काम कर लेता है, लेकिन इनहेंसमेंट सिर्फ इनहेंसमेंट मोड में ही काम किया करता है। चलिए जी यहां आ जाइए, input impedance of common gate configuration. देखो कॉमन गेट कॉन्फ़िगरेशन इसलिए फेमस भी नहीं हुआ यार कि इनपुट इंपिडेंस जो होता है वो बहुत ही वेरी लो आया करता है। क्या कहते हैं, वेरी लो। किसमें देखो, कॉमन गेट में, कॉमन गेट कॉन्फ़िगरेशन में इनपुट इंपिडेंस यहां हमें मिलता है जेएफईटी। बार बार बोल रहा हूं, ये फुल फॉर्म ही पूछ लेता है जब बहुत बार सवाल आए तो। Junction field effect transistor, enhancement और डिप्लेशन बहुत शानदार, बहुत ही बढ़िया होता है बेटा, वेरी लो। गुरुजी ने बहुत तरीके से पढ़ा रखी है चीजें। देखिए जी ये हमें माइक्रो कंट्रोलर में मिल जाता है देखने को। बहुत ज्यादा मुझे इसमें आपकी हेल्प नहीं कर सकता, बहुत ज्यादा मैं इसे एक्सप्लेन नहीं कर सकता, है ना। ये क्योंकि पेपर में आया तो मैंने भी एज it is बेटा लिया, ठीक है जी। तो ये सी I S C और आर I S C की फुल फॉर्म पूछी हुई थी, कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर और reduce, reduce instruction set computer, ये होता है देखिए यहां पर बी बेटा, <coughs> सॉरी ये रहता है यहां पर बी। चलिए जी नेक्स्ट आ जाइएगा। बहुत ही बढ़िया ये सवाल है, देखो बहुत ही बढ़िया ये सवाल है, ये क्या है। खैर कुछ बच्चों ने जिन्होंने पढ़ा electronics पार्ट वो तो देखते ही बता देंगे, लेकिन मैं फिर भी ये चाहूंगा कि आप पहले ध्यान से दिमाग लगाओ और फिर करो। देखो यार अगर ये पॉजिटिव हो, अगर मैं पॉजिटिव इसे लगाता हूं तो ये मेरा एक रिवर्स्ड बायस कंडीशन में काम करने लगा, और रिवर्स्ड बायस में अगर काम कर रहा है तो जो वोल्टेज ये है और वीसी, इन्हें जोड़कर मुझे आउटपुट मिल गया।
यहां पर मुझे आउटपुट यानी कि पॉजिटिव साइड में, पॉजिटिव में मुझे एक अच्छा खासा आउटपुट देखने को मिला जी। हाँ जी, लेकिन जैसे ही मैं निगेटिव की तरफ चलता हूं, जरा ध्यान से देखना, निगेटिव की तरफ जैसे ही मैं चलता हूं, यानी कि ये निगेटिव, पहले क्या था निगेटिव, ये पॉजिटिव, अब पॉजिटिव ये है, निगेटिव ये है, तो बेटा ये हो गया देखिए फॉरवर्ड बाइस्ड। जरा देखो फॉरवर्ड बाइस्ड होके कोई भी ये रास्ता पूरा करने लगा, ओहो भाई ये रास्ता पूरा होने लगा, भाई ये तो बड़ा पंगा हो गया जी। देखो जब ये, ये इस साइकिल के लिए हो ये रहा है कि बच्चों ये इस तरफ पॉजिटिव, ओके, इस तरफ ये अपना निगेटिव पोलैरिटी एग्जिस्ट कर रहा है, यानी कि जब ये पॉजिटिव ऊपर होगा, ये रिवर्स्ड होगा, तो ये एक तरह से जो वी आई और वीसी की पोलैरिटी थी, हमें आउटपुट ये मिलने वाला था वी आई प्लस में वीसी, तो ये एक तरह से डिस्चार्ज मोड में काम करता, लेकिन यहां पर आ गया ये फॉरवर्ड बायस्ड होके अब ये इस स्थिति में चल रहा था, चार्ज हो रहा था, किसके थ्रू, डायोड के थ्रू। क्या हो रहा है, कैपेसिटर चार्ज हो रहा है जी। ओहो, लेकिन यार जब ये शॉर्ट हो गया तो इस आर के क्रॉस में we not तो जीरो मिला ना, तो निगेटिव में तो कुछ मिला ही नहीं है ना, निगेटिव में तो कुछ मिला ही नहीं। ओके कैपेसिटर ये तो पकड़ गए बात, क्लैंपर, लेकिन किस तरफ मिला तुम्हें, क्लैंपर यानी कि पॉजिटिव में मिला, निगेटिव में तो आपको शून्य मिला ना, यहां से यहां तो निगेटिव, ये तो पाई था, टू पाई अगर मैं ले लेता, ये मैं कहीं ना कहीं साइनसोडल एज्यूम करता, तो इसके लिए तो मेरा जीरो था ना यार। मुझे तो सिर्फ we not बराबर में वी आई प्लस में वीसी जो देखने को मिलता वो मुझे कहां मिल रहा है जब ये पॉजिटिव था। तो दोस्त मैं तो ये कहने वाला हूं ना कि मेरा तो ये ऑप्शन सही है ना बेटा, ये वाला पॉजिटिव क्लैंपर। क्या देखने को मिलेगा मुझे, पॉजिटिव क्लैंपर। बोलो बाबा केदारनाथ की जय। जल्दी से शेयर ठोको फटाफट से। चलिए जी नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट आ जाइए जरा। A Zener voltage regulator used for, बताइए Zener voltage regulator used for, देखो याद रखिएगा ऑप्शन डी किया, बहुत बढ़िया। देखो जीनर वोल्टेज रेगुलेटर बेटा बहुत बड़े लोड के लिए बहुत अच्छे नहीं माने जाते हैं, उनके लिए फिर हम लोग चले जाने लग जाते हैं यार कि हम थायरिस्टर बेस्ड कुछ बनाने लग जाएं। तो ये होते हैं हमारे स्मॉल लोड के लिए, ये अच्छे हमारे स्मॉल लोड के लिए ही एक जीनर वोल्टेज रेगुलेटर। अब ये दिमाग में रखना है, इसको ये समझ लीजिएगा कि जब हम लोग ये दिमाग में रखिए कि इस तरह की जब भी ये डायोड तुम्हें देखने को मिले तो ये समझ लो ये जीनर डायोड थी और रिवर्स बायस में ऑपरेट करेगी। क्या देखो ये करेक्टरिस्टिक्स, ये क्या होती है, रिवर्स ब्रेकडाउन। ओके जी, ये होता है जीनर ब्रेकडाउन। अब देखो ये दिमाग में रखो सेट, यहां पर ये है सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस। देखो ये न्यूमेरिकल आ जाता है, ये कर लिया आपने जीनर डायोड, जीनर डायोड यहां से लगाया आपने ये इनपुट, यहां पर लोड दिया है जी, ये गड़बड़ करके आते हैं, ये जीनर वोल्टेज है, ये लोड दिया है और इसमें करंट है आईएल और वोल्टेज दिया है वीएल। देखो कैसे इस तरह की सर्किट की धज्जियां उड़ा के आनी है पेपर में, बहुत खास है। सबसे पहले जीनर डायोड को तुम ओपन मानना, ओपन माना और वीएल कैलकुलेट करना। यदि वीएल वीजेड से बड़ा आ जाए तो इसका मतलब होगा, अगर वीएल वीजेड से बड़ा आ जाए तो इसका मतलब होगा कि जीनर डायोड ऑन होगी, यानी एक्ट करेगा। और जीनर डायोड यदि एक्ट करेगा, अगर जीनर डायोड एक्ट करेगा बेटा, तो ये दिमाग में सेट कर लीजिएगा, ये जीनर डायोड अगर एक्ट कर रहा है ना तो फिर दिमाग की बत्ती जलाओ, ये वीएल नहीं लेना है, इस लोड के क्रॉस में जो वोल्टेज लेना है वो वीजेड ही लेकर चलना है। ये कितनी वोल्टेज को लोड के क्रॉस में रेगुलेट या होल्ड कर कर रखेगा जीनर डायोड, जितना वोल्टेज वीजेड। तो अगर मैं आईएल का वैल्यू यहां पर निकालने लगा ना, तो मैं सिर्फ वीजीएड ये अपॉन में आर एल ही करूंगा, अपने दिमाग में सेट रखिए। यदि बेटा VL less than VZ आ जाए तो जीनर डायोड हो जाएगा हमारा ऑफ, इसका कोई रोल नहीं आएगा और जो ये वोल्टेज है वही आपकी लोड के अक्रॉस भी वोल्टेज होगा। ये दिमाग की बत्ती जला लो, बड़ा ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए जी, देखो बेटा याद रखना है, याद है कि नहीं कुछ? हाँ जी, 8 bit micro processor can process एक टाइम पर 8 बिट कितने डाटा को प्रोसेस करता है, तो लिख ही दिया ना। देखो 8 बिट डाटा को, डाटा बस कितनी लेते हैं डाटा, 8 बिट। एड्रेस कितने लेते हो, 16, याद है कि नहीं? हाँ भाई 16, ये कितने ले लिया आपने, देखिए 8, याद रखना इंपॉर्टेंट है। जैसे आप ये भी <coughs> ये बहुत पूछता है, स्टैक पॉइंटर 16, प्रोग्राम काउंटर ये 16 बिट है, एक्युमुलेटर 8 बिट का है, चलो जी, ये बहुत बढ़िया सवाल है, लॉजिकली सवाल है, जरा आंसर करिएगा क्या होता है। देखिए क्या है, half wave rectifier has an input voltage of 240 volt RMS. ये, ये दिया है जी हमें बेटा 240 वोल्ट आरएमएस, ठीक है सर, बड़ी सुंदर बात है। यहां लगा रखा है आपने ट्रांसफार्मर, और ट्रांसफार्मर कितना, एट रेशियो वन लगा रखा है। तो ये बताइए जी ये कितना हो गया, अगर ये 240 है तो डिवाइड बाई 8, ये कितना मिल जाएगा हमें, 30 वोल्ट इस तरफ मिल रहा है। यहां लगा रखा है आपने डायोड और ये लगा रखा है आपने बेटा आर एल, ये दिमाग में होना चाहिए। ये हमें दे रहा है we not और ये दे रहा है यहां पर आई नॉट। प्यारे बच्चों, जब हम हाफ वेव रेक्टिफायर की बात किया करता है तो याद है पीक लोड यानी कि कितना आएगा, तो हम क्या लिखते हैं, ये आरएमएस है, ये कुछ और नहीं, ये आरएमएस है। तो यहां कितनी आती है देखिए, पीक इनवर्स वोल्टेज कितना, ये आता है वीएम, और वीएम कैसे निकालेंगे, रूट टू और वी आरएमएस। तो बेटा कैलकुलेट 1.41 गुणा 30 कितना आ जाएगा जरा देखकर बताओ। तो मिलना चाहिए आपको 42.5। सभी लोग शेयर जरूर करते रहें फटाफट से, ना थकना है ना रुकना है, तुझे तो अपने कर्म पथ पर चलना है। तो 42.5 वोल्ट पीक इनवर्स वोल्टेज मिल जाती है। याद रखना फुल वेव रेक्टिफायर में बेटा अगर सेंटर टेप हुआ करता है, अगर सेंटर टेप हुआ करता है तो पीक इनवर्स वोल्टेज 2 वीएम चली जाएगी। और अगर बेटा ब्रिज टाइप हुआ करता है, यदि ब्रिज टाइप हुआ करता है तो ब्रिज टाइप में पीक इनवर्स वोल्टेज हमारी वीएम ही रहने वाली है। हाफ वेव रेक्टिफायर में एफिशिएंसी तो कम डेफिनेटली रहने वाली है और फुल वेव में बेटा ये हमारी चली जाएगी 81.2%। ये सब चीजें आपके दिमाग में सेट होनी चाहिए। चलिए जी यहां पर आ जाइए, जरा कंट्रोल सिस्टम की सैर करा दें आपको, जरा देखिए क्या है। टोटल नंबर ऑफ पोल्स आपको बताने थे, पोल पहले पोल, फिर टाइप और फिर ऑर्डर। देखो यार बच्चों, हमने कई बार ये कहा है कि जब भी कभी है ना डिनोमिनेटर न्यूमरेटर जीरोस देता है और डिनोमिनेटर हमें देता है पोल्स। देखो यहां से हम यही तो कहने वाले हैं कि दो पोल एक और दो पोल हमारे कहां पर है, ओरिजिन पर है। एक हमारा कहां है, देखिए वन प्लस एस टी बराबर जीरो, तो S बराबर minus one by T, minus one by T. बेटा दो ओरिजिन पर है और एक हमारा लेफ्ट हाफ में है, तो टोटल हमें कितने पोल मिल जाएँगे सर? पोल तो मिल गए तीन। बहुत बढ़िया। देखिए जब भी हमने ये कहा है S N, number of pole at origin, number of pole at origin define the type of system, okay. तो एस एन हमेशा जो एन है ये दर्शाता था बेटा टाइप ऑफ ए सिस्टम, यही तो बताएगा टाइप ऑफ सिस्टम। तो दो, तो टाइप कितना लिख रहे हैं भैया हम? टाइप लिख रहे हैं सर दो। अच्छा जी, अब जरा देखिएगा ऑर्डर मल्टीप्लाई करेंगे तो एस स्क्वायर प्लस एस की पावर तीन, तो ये, ये मैक्सिमम पावर ये क्या है भैया यहां पर ऑर्डर तीन, तो तीन दो तीन बेटा, तीन दो तीन ऑप्शन आ गया देखिए यहां पर बी। ए नहीं यार, गलत मत करो। चलिए आ जाइए जरा, अब आ गया देखिए सीआरओ, सीआरओ से आ गया सवाल, what is the rise time in nanosecond in digital oscilloscope if the bandwidth is used 0.9 gigahertz? बताइए जी कितना? आपको याद होगा बेटा बैंडविड्थ इनटू डिस्टॉर्शन लेस आउटपुट के लिए लिखा करते थे बैंडविड्थ इनटू राइज टाइम बराबर में 0.35 लिखा करते थे कि नहीं बेटा? ये पूछ रहा है राइज टाइम, तो 0.35 अपॉन में बैंडविड्थ, तो ये आ जाएगा 0.9। यदि ये गीगा में है, देखो गीगा का मतलब 10 की पावर 9, अगर ऊपर जाएगा तो 10 की पावर माइनस नाइन, अगर ये गीगा में हम डायरेक्ट रखेंगे तो याद रखिए नैनो में अपने आप ही आंसर बन जाएगा। तो ये हमें मिलने वाला है नैनो सेकेंड में। जरा कैलकुलेट करके बताइएगा कितना आएगा। 0.35 डिवाइडेड बाय 0.9, ये क्या मिला हमें 0.388 नैनो सेकेंड। ये हमारे किसी ऑप्शन में नहीं दिया, तो तब हमने कहा जी नॉन ऑफ the above, उत्तर आ गया हमारा डी। ठीक है, चलिए विद्यार्थियों यहां आ जाइए। देखिए जी, अब कंट्रोल सिस्टम में बेटा एनालॉजी से भी सवाल बन जाते हैं। देखिए जब हम फोर्स वोल्टेज एनालॉजी की बात कर रहे हैं, फोर्स वोल्टेज एनालॉजी की जब हम चर्चा कर रहे हैं, तो कहानी कुछ ये है कि जो मास हुआ करता है वो बताया करता है इंडक्टेंस। मास क्या बताएगा? इंडक्टेंस बताएगा। मोमेंट ऑफ, सॉरी, यहां पर यह बताएगा मास क्या बताएगा? इंडक्टेंस बताएगा। प्यारे बच्चों ये भी याद रखिएगा <coughs> जो स्टिफनेस बताएगा ये बताएगा वन अपॉन कैपेसिटेंस। क्या बताएगा? One upon capacitance. बेटा वन अपॉन कैपेसिटेंस को एक शब्द देते हैं, देखो इलास्टेंस भी कहा जाता है, शायद कुछ बच्चों ने सुना भी नहीं होगा। एक होता है डैम्पिंग कॉफिशिएंट, एक को हम कहते हैं डैम्पिंग कॉफिशिएंट, जिसे बी से भी डिनोट क्या करते हो, डैम्पिंग कॉफिशिएंट। बेटा इसे डिनोट करते थे या एनालॉजी में था रेजिस्टेंस, ओके ठीक है जी। और जो डिस्प्लेसमेंट था ये भी बता दूं, जो डिस्प्लेसमेंट था, डिस्प्लेसमेंट था यहां पर बेटा चार्ज, और यहां पर यह बता दूं कि जो वेलोसिटी थी ये थी यहां पर कुछ करंट, क्या थी? करंट था। तो अब बताइए जरा फोर्स वोल्टेज एनालॉजी में इनसे कौन सा सही होता है? तो फोर्स ये तो गलत है, mass is analogous to inductance ये भी गलत है, डिस्प्लेसमेंट होता है चार्ज के ये भी गलत है, वेलोसिटी एनालोजस टू करंट बेटा ये बनता है हमारा perfectly correct answer. Control system के बेसिक से सवाल अच्छे आए हैं, कुछ नॉन लीनियर के भी आए हैं जो नेक्स्ट वाले में इंक्लूड करेंगे। चलिए जी नेक्स्ट आ जाइए unique model of a system. देखिए जी यूनिक मॉडल जो होता है हर एक सिस्टम के लिए अलग अलग ट्रांसफर फंक्शन ही बेटा आता है। तो जो यूनिक मॉडल होता है वही होता है, देखिए अलग अलग सिस्टम का अपना अलग अलग ही ट्रांसफर फंक्शन लिखा जाता है। तो जो unique model of a system के नाम से जाना गया है वो होता है हमारा transfer function. My dear student याद रखिएगा जो ट्रांसफर फंक्शन होता है, जो ट्रांसफर फंक्शन होता है वो हम लोग लिखा करते हैं Laplace transform of output upon में Laplace transform of input with क्या, किसके लिए बेटा, with zero initially condition, zero initial condition क्या लिखा करते हैं, विद जीरो इनिशियली कंडीशन। ये दिमाग में बिल्कुल सेट कर लो, with zero initially condition. Next चलिएगा देखिए, which of the following, which of the following is not a method of turning on SCR? बताइए बेटा, बड़ा ही सिंपल चीज है। देखिए सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर है ना, थायरिस्टर बड़ा ही फेमस हुआ है, बिंदास है बिल्कुल ना। देखो जी इसे अगर हम बनाने की बात कर लें ना तो हम यही तो बनाते हैं कि ये होता है एनोड, ये बनता है कैथोड, और बेटा ये बनाते हैं पी, फिर बनाते हैं एन, फिर बनाते हैं पी और एन। बेटा ये बनाते हैं हम गेट, ये बना करता है जे वन, जे टू और जे थ्री। तो दो बाहरी जंक्शन है और एक आंतरिक जंक्शन है। देखो जी अगर सिंबल की बात कर ले तो बेटा सिंबल कुछ देखने को ये मिलता है एनोड, कैथोड और गेट। ये बेटा इलेक्ट्रॉन और होल्स दोनों के कारण तो करंट फ्लो किया करता है, बिल्कुल सही बात है।
है जी। लेकिन ये यूनिडायरेक्शनल है, एनोड से कैथोड पर ही काम करेगा, ये एम्पलीफायर के तौर पे काम नहीं करेगा, एक स्विच के तौर पर ही काम किया करता है। ओके बेटा, करेक्टरिस्टिक्स की अगर हम बात कर ले, कर लो सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो बेटा ये आता है forward blocking mode. Forward blocking mode में वोल्टेज ज्यादा, करंट कम, और बाहरी जंक्शन फॉरवर्ड बायस और आंतरिक होता है हमारा रिवर्स बायस। फिर हम लोग लगाते हैं गेट पर ट्रिगरिंग, पॉजिटिव पल्स देते हैं, तो बेटा ये हो जाता है हमारा J2 भी ब्रेकडाउन और ये चला जाता है फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में। बेटा ऑन होने का मतलब है लैचिंग और ऑफ होने का मतलब था देखिए होल्डिंग। हमेशा याद रख लो ना कि लैचिंग ज्यादा है होल्डिंग से लगभग डेढ़ से दो गुना तक, और बेटा ये होता है रिवर्स मोड। होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है। बेटा ये दिमाग में रखिए कि यदि आप एनोड से कैथोड पर वोल्टेज को लगा दें हाई वैल्यू, तो तब भी मजा आ जाए, ये ट्रिक कर जाए, लेकिन सेम मेथड नहीं है। यदि आप जंक्शन J2 का टेम्परेचर बढ़ा दें तो तब भी ऑन हो जाएगा, है ना। रेडिएशन और थर्मल ट्रिगरिंग मतलब टेम्परेचर बढ़ा दे तब भी ऑन हो जाएगा। लेकिन यार ऐसा तो कुछ हमने नहीं सिखाया कि एमीटर ट्रिगरिंग, ये तो कोई ट्रिगरिंग मेथड ही नहीं है। ये एक सेमी कंट्रोल्ड डिवाइस इसलिए है क्योंकि ऑन स्टेट तो बेटा गेट से हो जाती है, लेकिन ऑफ स्टेट के लिए गेट का कोई रोल नहीं है प्यारे बच्चों। तभी तो हम ये कहते हैं कि ये एक सेमी कंट्रोल्ड डिवाइस जो है, और इसके ऑफ करने के लिए प्यारे बच्चों हम बनाते हैं कम्यूटेशन सर्किट। कम्यूटेशन सर्किट की अगर हम बात करें तो जैसे क्लास ए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता जितना क्लास बी, क्योंकि करंट कम्यूटेशन के नाम से जाना गया है। क्लास सी को हम लोग कहते हैं, <coughs> क्लास सी को हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री कम्यूटेशन, क्लास डी को हम कहते हैं वोल्टेज कम्यूटेशन, क्लास ई को एक्सटर्नल पल्स कम्यूटेशन। तो ये सब अपने अपने नाम थे भाई, है ना। कम्यूटेशन टेक्निक हमेशा याद रखिए बेटा, यदि हम लोग डायरेक्टिंग फैक्टर भी निकाला करते हैं ना, डायरेक्टिंग फैक्टर जनरली रिलायबिलिटी को दर्शाता है, जिसमें हम लोग याद होगा आपको वन माइनस में स्ट्रिंग एफिशिएंसी कर लिया करते थे बड़े ही आसानी से, है ना। तो ये सब चीजें थी हमारी एससीआर से संबंधित। चलिए जरा आगे बढ़िएगा, आगे चलते हैं। Bi directional current capacity equipment के बारे में बात हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं। Which of the following equipment is bidirectional current capacity. देखिए प्यारे बच्चों, एससीआर तो कभी भी नहीं था बाई डायरेक्शनल, मॉसफेट बिल्कुल भी नहीं, metal oxide semiconductor field effect transistor, कई बार इसे insulated gate field effect transistor के नाम से भी तो जाना गया है। ओके, फिर चलिए देखिए आईजीबीटी को बेटा हम लोग मॉसफेट और बीजेटी के एडवांटेज को मिलाकर बनाया करते हैं IGBT, insulated gate bipolar transistor और bidirectional, bidirectional current capacity property आती है बेटा आरसीटी में, रिवर्स कंडक्टिंग थायरिस्टर में। तो इसे हम रिवर्स मोड में तो यूज कर ही रहे हैं, इसे हम लोग फॉरवर्ड में भी यूज कर सकते हैं, यानी दोनों तरफ को यूज। तो रिवर्स कंडक्टिंग थायरिस्टर के रूप में जाना जाता है और ये इसमें बाई डायरेक्शनल करंट कैपेसिटी, ज्यादातर इसे रिवर्स कंडक्शन में ही हम लोग इस्तेमाल करते हैं। चलिए बेटा बताइए जरा कि जो आई रूल है, आई रूल, आई रूल 79, बड़ा ही प्यारा सा ये नियम है। आई रूल 79 किससे संबंधित होता है? प्लीज आंसर करें, हो सके तो शेयर जरूर करते रहें, अपने यारों दोस्तों को अपने ग्रुप में शेयर जरूर करते रहें। सभी लोग शेयर करेंगे और सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो। चलिए चलिए बताइए जी, आई रूल देखो यार ये कहां से होता है। देखो ये लो और मीडियम लाइन में, लो और मीडियम वोल्टेज लाइन में देखो कैसे। अब आप लो और मीडियम में मैं बता दूं कि देखिए रूल नंबर ना, rule number classification of voltage, classification of voltage ये होता था 28, है ना, 28। तो एक लो वोल्टेज होती थी बेटा जिसे आप कहते थे अप टू 250। एक होती थी मीडियम, प्यारे बच्चों मीडियम, ये होता था देखो 250 से 650। एक होता था यार हाई, है ना, ये होता था 11, ये सॉरी ये हो जाता था हमारा 650 से लेकर 33 तक, 650 से लेकर 33। और एक हुआ करता था एक्स्ट्रा हाई टेंशन या एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज जो होता था अबाउ 33 केवी, ये, ये लिखा करते थे यार। तो देखो याद रखना हमेशा, जैसे बिल्डिंग है 77 हमारी लाइन की क्लियरेंस से होता है, ओके। अब हम क्या करें सर, देखिए ये होता है बेटा हमारी बिल्डिंग की क्लियरेंस किसके लिए, लो वोल्टेज लाइन और मीडियम वोल्टेज लाइन के लिए। तो कहा यह गया है कि वर्टिकल क्लियरेंस 2.5 मीटर होना जरूरी है और हॉरिजॉन्टल क्लियरेंस 1.2 मीटर होना जरूरी है। किसमें, 79 में। तो ये था हमारा क्लियरेंस से संबंधित। फ्रीक्वेंसी वेरिएशन याद है, देखो क्या क्या बोल रहे हैं। हाँ ये तो हमारा हो गया 55, वोल्टेज वेरिएशन हो गया हमारा देखो 54, याद है कि नहीं, ये तो याद रखो।
हम्म तो क्या था क्लियर, वो 77 है रोड साइड वाला ना, याद रख लो। जैसे 77 कभी भावनाओं में ना बह जाओ, जैसे 77 है, अगर रोड बीच से जा रही है ना और लाइन ये बिछा रहे हो, तो देखो जी जब आप मीडियम में बात करोगे तो तब तो चल जाएगा कितना जी, 5.8। एक्स्ट्रा में गए ना, जैसे ही आप हाई में गए तो ये 6.1, और एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज में गए ना तो 6.1 प्लस 0.3 प्रत्येक 33 केवी के लिए। लिख क्यों नहीं रहे तुम ये ये लिखो, ये तो जरूरी है, इंपॉर्टेंट है यार। बताइए 39 क्या कहता है, आई रूल 39 क्या कहता है, आई रूल 39 क्या कहता है? आई रूल 39 कहता है बिजली चोरी से संबंधित, है ना, इससे तो तुम्हें प्यार होना चाहिए रे। आई रूल 39, आई रूल की बात मानो बेटा, ये भी पढ़ लो, देखो 34 पढ़ लो। डेंजर ये हमारा होता है बेयर कंडक्टर कि अपने घर में बिल्डिंग में आप इतनी ऊंचाई पर बेयर या नंगे तार ना रखे जिससे कि कोई स्टूल स्टूल चढ़ के उस पर पहुँच जाए। आई रूल 35 भी याद रखो यार, 35 डेंजर नोटिस से संबंधित है ये। 46 भी याद रखो, रेगुलर पीरियोडिक इंस्पेक्शन से संबंधित है। 48 49 भी याद रख लो ना, क्या नुकसान है भाई, एक बटे पांच हजार लीकेज करंट वाला बिल्कुल खासम खास है। चौवन पचपन सतहत्तर सेवेंटी नाइन एट्टी और नब्बे, ये तो बिल्कुल दिमाग में छाप लो। चलो जी नेक्स्ट चलेंगे, देखिए नेक्स्ट सवाल पर चलेंगे। क्या कह रहा है कि जब तांबे की पट्टी को भूतार के रूप में उपयोग किया जाता है तो अनुप्रस्थ काट क्या होनी चाहिए। देखो तांबे के लिए है not less than, not less than किससे कम नहीं होनी चाहिए। तो तांबे के लिए 25 mm और 1.6 mm से, यदि जीआई से बात करते तो तब 4 लिखने लग जाते हैं ना। तो ये कितनी करोगे कि not less than 25 mm और 1.6 mm। ये स्ट्रिप का साइज दिया है, कॉपर की स्ट्रिप का साइज बेटा, ये कॉपर की स्ट्रिप का साइज है जब आप स्ट्रिप अर्थिंग करेंगे। बताइए जी ये क्या दिया है आपको, ये क्या दिखाया है, जल्दी से बताइए कि what does the given symbol use in electrical engineering drawing. बताइए बेटा क्या दे रहा है ये, बताइए क्या दे रहा है, जल्दी से बताइए क्या दे रहा है ये। है जी, तो ये दे रहा है देखिए फैन रेगुलेटर। बेटा क्या दे रहा है प्यारे बच्चों, इंपॉर्टेंट है सर फैन रेगुलेटर। देखिए जी यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट कुछ सिंबल्स है आप लोगों के लिए जो रिपीट हो रहे हैं भाई। देखो सिंगल पोल स्विच में बढ़िया बढ़िया चीजें यह है कि एक दिखाएगा आपको ये ना, टू पोल तो दो डंडे खींच देना, ये टू पोल मतलब दो डंडे आ गए। तीन पोल पे देखो तीन डंडे आ गए। सिंगल पोल पुल खींचने वाला, तो देखो नीचे खींचने वाला सिंबल बना दिया। मल्टी पोजीशन, अलग अलग पोजीशन दिखा दी है ना, मल्टी पोजीशन अलग अलग पोजीशन दिखा दी। ये आउटलेट है बेटा, ये पांच एम्पियर का बहुत खास चीज है, पांच एम्पियर का आउटलेट है। देखो अगर यही पंद्रह का होता तो एक और बढ़ा दो, ये था। अगर ये पांच एम्पियर, अगर स्विच लगा है तो देखो स्विच का एक सिंबल डंडा जैसा ये होगा, और अगर इसमें होगा तो ये होगा जी। अगर interlocking switch and socket outlet है, यानी कि दोनों एक दूसरे को लिंक है, तो सिंबल इस तरह का होगा। हम हर क्लास में कुछ ना कुछ यूनिक करने की कोशिश करते हैं भाई, आप लोगों के लिए बढ़िया से बढ़िया सब कंटेंट की अपना तैयार करके अपना लिस्ट विस्ट बना के प्रॉपर तब आप लोगों के लिए आते हैं भाई। देखो जनरल वायरिंग जो होगी, जनरल वायरिंग का सिंबल तो ये हो गया जी, सीधा एक तार दिखा दिया। ये सरफेस पर है, वाल सरफेस पर है, वाल के ऊपर, ये वाल के अंदर है, जो आप करते हो ना दीवार के अंदर दीवार खोद के कॉन्सेल्ड वाली वायरिंग आप करते हो ना, ये सरफेस कंडक्ट वायरिंग ये हमारी है जी। सरफेस के ऊपर देखो कंड्यूक्ट पाइप लगा के ना, conduit wiring, concealed conduit wiring, ये क्या है, कॉन्सील्ड कंड्यूक्ट वायरिंग, ये वायरिंग है। ये हमारी कॉन्सील्ड वायरिंग, जब तार को वैसे ही रख रहे हो आप दीवार के अंदर और ये पाइप के अंदर जब आप रख रहे हो, वायरिंग गोइंग अपवर्ड ऊपर की तरफ, ये नीचे दिखा दिया तो नीचे की तरफ आ गई जी। Wiring passing vertical through a room, vertical pass किया गया है देखिए जी। टू वे स्विच, दो अलग अलग पोजीशन, ये देखो जी, ये इंटरमीडिएट स्विच है, इंटरमीडिएट, ये जी लिमिटिंग स्विच दिखाया है इस तरह का। ये टाइम, एक घड़ी का सिंबल दिखा दिया तो टाइम स्विच हो गया। ये पेंडेंट स्विच है जी, इस तरह का दिखाएगा तो। ये पुश बटन या बेल बटन होता है। ये लुमिनियस, ये लुमिनियस पुश बटन है, चमकने वाला ना। ये रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस पुश बटन है कि भाई इस तरफ ना जाओ। चलो जी, फिर देखो ये बेटा, ये क्योंकि सिंबल है ट्रेंडिंग में, एक नंबर का सिंबल जरूर है इनमें से, इसे जो तीन दो तीन पेज है इसे दिमाग में छाप के जाना, ये मैं बोल रहा हूं एक सवाल पक्का आएगा, तुम मानो ना मानो। देखो ये जनरल electrical अप्लायंसेज के लिए तो ये ठीक था। अब ये हीटर है, हीटर में देखो एक हीटर रोड या सॉरी हीटर एलिमेंट लगा होता है, तो ये एलिमेंट लगाकर दिखा दिया, ये हो गया, ठीक है जी। ये स्टोर टाइप वाटर हीटर है जिसमें पानी स्टोर हो सकता था। अच्छा जी, ये बैल देखो, बैल में और बजर में अंतर क्या है। बैल में ये नीचे, बैल ऊपर, बजर में ये नीचे की तरफ है बेटा, ये रहा देखो बजर। ये हमारा सायरन है, इस तरह का सिंबल है सायरन। ये हॉर्न दिखाया है, इस तरह का हॉर्न है। इंडिकेटर इंडिकेट कर रहा है कुछ। ये एनर्जी मीटर भी पूछ लेता है, ये एनर्जी मीटर आएगा। मेन स्विच लाइटनिंग है, एल लिखा होगा। मेन स्विच देखो पावर पे पी, ये मेन स्विच है जी, ये पी है। कार्टेज फ्यूज ये तो बड़ा कॉमन है। देखो ये रिवायरेबल, रिवायरेबल फ्यूज है, ये है फ्लोरोसेंट ट्यूब, फ्लोरोसेंट बैटरी का तो ये बड़ा कॉमन है, सबको याद है ये। अब देखो जी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, ये लगा दिया जी इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर। न्यूट्रल लिंक बेटा ये बहुत खास हो जाता है। देखो सीलिंग फैन ब्रैकेट और एग्जॉस्ट, देखो सीलिंग फैन नॉर्मल यही तो है, पंखड़ी दिखा दी। ब्रैकेट फैन में देखो ये, ये तीर आएगा और एग्जॉस्ट फैन पे देखो ऊपर कवर, जो ना दीवार में लगा के नहीं रखते हैं वैसे कवर में ये। अब देखो फैन रेगुलेटर बेटा ये आ गया फैन रेगुलेटर। एरियल ये आगे जी, लाउड स्पीकर भी आप देखते बता दोगे ये है ना। टेलीविजन सेट ये थोड़ा कम आएगा, ये एम्पलीफाइंग इक्विपमेंट दिखेगा आपको और ये टेलीविजन सेट दिखेगा जी सीआरओ ट्यूब के जैसा। इनको एक बार फिर से या फिर अपना स्क्रीनशॉट लेके बेटा रख लेना, आज रात को एक बार फिर से इन्हें देख जरूर लेना, बहुत ही जरूरी है भाई, जरूरी है तभी बार बार बोल भी रहा हूं, नहीं तो फिर अपना छोड़ देता अपना कि छोड़ो यार। देखो मैनुअली ऑपरेटेड फायर अलार्म, जिसे हम मैनुअली ऑपरेट करेंगे, ये ऑटोमेटिक है जी, ये ऑटोमेटिक का है। Bell connected to fire alarm, आग जैसे ये पूरा भर रखा है तो फायर अलार्म है। ये इंडिकेटर में पहले भी बताया था एन होगा। अर्थ पॉइंट ये तो हम electrical में बार बार बनाते रहते हैं। ये स्टार्टर है देखो, ये मोटर में स्टार्टर। अब देखो ये पेपर में आ चुका दोस्त, ये डायरेक्ट, डायरेक्ट लाइन दिखा दिया, डायरेक्ट ऑनलाइन है। स्टार डेल्टा दिखा दिया, स्टार डेल्टा स्टार्टर। देखो ट्रांसफार्मर बना दिया तो ये ऑटो ट्रांसफार्मर, ये रिस्टोर्ट रेजिस्टेंस वेरिएबल वाला ये स्टार्टर है जी। एक बार इन्हें देखो, एक बार इन्हें देखो, ये भी बहुत खास है जी। ये सिंबल जरूर देखकर जाना। लो थोड़ा साइड नहीं, अब, अब देखो इनके फोटो ले लो ना, लो दे, देखो फोटो ले लो, आप फोटो ले लो। देखो इन पे क्या क्या है, ये ऐसा ही है लैंप आउटलेट है, लेकिन थ्री लैंप ऑफ सिक्सटी, तीन दशमलव साठ का मतलब होगा तीन लैंप है साठ साठ वाट के। देखो ये लैंप ऑन वॉल, वॉल पे लैंप टंगा दिया, ये वॉल पे लैंप लगा है, और ये अगर सीलिंग छत से लैंप लगा है तो ये होगा। काउंटर वेट लैंप, लैंप पर वेट टंगा रखा है, ये चैन से बांध के लैंप टंगा रखा है छत से, ये तुम देखते ही बता दोगे। देखो ये रोड लैंप फिक्सचर है, ये फिक्स किया हुआ है जी। ये लैंप फिक्सचर विद स्टैंड, ये लैंप था जी। ये lamp connected to variable volt, emergency lamp ये जरूरी है भाई, इमरजेंसी लैंप, पैनिक लैंप ये है जी बल्क हेड फिटिंग। तो ये, ये जरा, ये तो यही कॉपी हो गया। इनकी जरा आप एक बार फोटो ले लो, देखो जहां से शुरुआत हुई थी हमने, इनकी एक बार आप फोटो लीजिए तो आपको डेफिनेटली बेनिफिट पहुंचाएगा ये। फोटो लो, स्क्रीनशॉट लो फटाफट से इसका, स्क्रीनशॉट ले लो, इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए। सोते टाइम आज इसी को रिवाइज करना है। ले लो ले लो, स्क्रीनशॉट लेते रहो। चलो जी नेक्स्ट आ जाइए। देखिए नेक्स्ट देखिए बेटा क्या है कि according to I rule the number of light fan point connected in one sub circuit should not exceed. साफ ही नहीं दिख रहा भाई, भाई कमाल ही कर दे भाई तुमने तो। भाई देखो अब मैं कुछ नहीं कर सकता दोस्त। बताइए सवाल बताइए, देखिए क्या कह रहा है कि लाइट और पंखे के लिए कितने पॉइंट एक सब सर्किट में होने चाहिए। जल्दी से आंसर कर दो, फटाफट से आंसर कर दो बेटा, फटाफट से। electronics के लिए भी मैराथन है बेटा, जरा आप चेक कर लीजिए प्रॉपर। और बैचेस के लिए download EAD online classes app. कितना? अरे 10 सिखाए थे, यस सर, 10 सब पॉइंट और 800 वॉट, ये तो इसमें दिया ही नहीं सर, तो नन ऑफ these लगा रहे हैं ना सर। पावर अगर होता तो सर 2 ना, लेकिन इसमें था 3000 वोट ना, ये था ना सर मामला तो। चलो जी नेक्स्ट आ जाओ। देखो जी जो हॉट कैरियर डायोड होती है ना, hot carrier diode, metal semiconductor diode, बेटा वही डायोड है हमारे, देखो शॉटकी डायोड है ना, बहुत ही फास्ट होती है भाई। इसी को क्या कहते हैं, देखो ये होती है कि ये मेटल, ये मेटल होते हो, ये सेमीकंडक्टर, मेटल और सेमीकंडक्टर को एक दूसरे के अक्रॉस डिफ्यूज करके बनाई जाती है शॉटकी डायोड, जिसे कहते हैं हॉट कैरियर्स डायोड भी है ना। तहलका मचा दो इस बार UPMRC में, फिर पावर ग्रिड पकड़ते हैं, है कि नहीं भाई। ये सिलेक्शन बैच वाले बच्चे <clears throat> कंजूस बन जाओ, कंजूस। जैसे नेता लोग लड़ते हैं ना कि पूरी की पूरी सीट पार्टी पे आनी चाहिए, तो लड़ो आप भी, जंग करो, मेहनत के दम पर आगे बढ़ो और सारी की सारी सीटें ईएडी परिवार के नाम लिखो। अरे देखो यार, हमारा व्यक्तिगत तो कुछ लाभ नहीं है ना भाई, तुम्हें अगर सफलता मिलेगी तो जीवन तो तुम्हारा ही संवर रहा है ना। देखो जी, reverse current in silicon junction nearly double, silicon में प्रत्येक, बताओ जरा उत्तर बताओ पहले आप, आंसर करो कितना होगा।
आंसर करो। ये हमने दिया नहीं, सात में हो जाता है जी ना जी, बिल्कुल गलत बात। कितना होगा? दस में होता है, दस में कितना जी? नन हो गया। दस में कितना होता? डबल। चलो जी यहां आ जाओ जी, देखो जी, पढ़ो जी तब उत्तर दो जी। ये कह रहा है width of depletion layer of PN junction. अच्छा जी, पीएन जंक्शन तो सर ये बनाया जी, ये पी है, ये एन है, यहां बनता है जी डिप्लीशन लेयर जी। इसके बारे में पढ़ ले क्या। अगर हम पहला कह रहा है कि डिक्रीज विद लाइट डॉपिंग, नहीं, अगर लाइट डॉपिंग हम करते हैं, अगर हम लाइट डॉपिंग कर रहे हैं तो भैया ये डिक्रीज नहीं, ये तो इंक्रीज होता है जी। ये तो बहुत पीएन जंक्शन में बेसिक था जी। सात में एक डिग्री बढ़ता है और दस में डबल हो जाता है, दस डिग्री में डबल। ये आ जाओ देखो। अच्छा जी, लाइट डॉपिंग अगर करते तो ये डिक्रीज लिख रहा है, ये इंक्रीज होता है, गलत हो गया। अब अगर हैवी डॉपिंग हम करते हैं तो ये डिक्रीज होती है, अगर हैवी डॉपिंग करेंगे तो ज्यादा चांस कैरियर, ये डिक्रीज होना चाहिए, ये बोला इंक्रीज, ये भी गलत। इंडिपेंडेंट ऑफ अप्लाइड वोल्टेज, जी सर कैसी बात कर रहे हो, अप्लाइड वोल्टेज अगर ज्यादा लगा देंगे फॉरवर्ड बायस में तो कम हो जाती है, है जी, इज इंडिपेंडेंट कैसे डिपेंड करती है। Is decrease under reverse bias, ना जी रिवर्स बायस में तो बढ़ा करती है जी, अगर रिवर्स्ड बायस होगी तो ये तो और बढ़ जाएगी जी, तो ये भी गलत हो गया। तो ये कह रहा है कि कौन से स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये तो सारे के सारे ही इनकरेक्ट फंस गए, गलत पल्ले पड़ गए, तो सारे के सारे ही इनकरेक्ट हो गए, तो ऑल ऑफ the above. चलो जी एलईडी, हाँ जी LED, LED basically, LED basically a PN junction, जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो, भूख तो लग रही होगी तुम्हें भी, है? हैं? अभी बस खत्म करेंगे, खत्म इन द सेंस की पूरे नब्बे सवाल करके। एलईडी याद है तुम्हें, ये, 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 ये वाली जो बनवाई थी तुम्हें ऊपर को, ये, ये सिंबल बहुत खास है, फोटो डायोड में अंदर की तरफ होते हैं। ये एक फॉरवर्ड बायस्ड डायोड हुआ करती है, क्या होती है? फॉरवर्ड बायस्ड डायोड हुआ करती है।
हाँ भाई बताओ जरा बच्चों, रिपेल फैक्टर बताइए। Ripple factor of a bridge rectifier is, एक ब्रिज रेक्टिफायर का तरंग कारक, पूरे में घुमा लिया मैंने पूरे electrical में तुम्हें हर जगह में। ये बताओ जल्दी से, ripple factor of bridge. Bridge का मतलब है फुल टाइप जो बनाओगे तो इसमें तो होता है अड़तालीस प्रतिशत, अब इसमें तो ये दे नहीं रहा, अड़तालीस है जीरो पॉइंट फोर एट टू ही तो लिखोगे, अब इसमें तो ये है नहीं, तो यहाँ क्या लिखोगे, नन। अगर हाफ में होता तो एक सौ इक्कीस प्रतिशत लिखते रहे। और रिपल फैक्टर जो होता है बेटा, रिपेल फैक्टर बराबर में अंडर रूट में form factor square minus one. यार ये परसेंटेज में मेंशन किया जाता है तो one minus F F square भी कर सकते थे, है ना। तो ऑप्शन बड़े खतरनाक है, ऑप्शन बहुत बढ़िया है। बताइए जी, बताइए भाई, क्या क्या लिख दिया बाय मिस्टेक। पृथ्वी इलेक्ट्रोड के आसपास की मिट्टी की प्रतिरोधकता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सामान्य कृत्रिम एजेंट नहीं है? बताओ जल्दी से। मेरा एनपीएसएल में हो गया, बहुत बढ़िया, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो जी। अरे कैल्शियम कार्बोनेट वाले को थोड़ा ही करोगे तुम, ये नहीं होता। अरे भाई जिसका सिलेक्शन हो गया कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत बधाई भाई, भगवान सफलता ऐसे देता रहे आपको। If a hybrid stepper motor has a rotor pitch of 36 degree and step angle of 90, number of its phase, तो कितने आगे भाई, ये दिए थे 36 अपॉन में 9, तो ये कितने आगे भाई, ये तो चार आ गए जी। फेज कितने बनेंगे, चार बनेंगे। ए भाई हाइब्रिड हो, वेरिएबल रिलक्टेंस हो, एक चीज याद रखना, देखो कुछ फॉर्मूले ऐसे हैं जो बिल्कुल कमाल के फॉर्मूले जो आपको कभी धोखा नहीं देंगे। M into N S, sorry N into N R, ये फॉर्मूला बहुत खास है। जैसे आप स्टेप एंगल भी निकालते हो ना, तो 360 बटे नंबर ऑफ स्टेप कर लिया करो, बिल्कुल कमाल कर दोगे, ठीक है। नंबर ऑफ स्टेप कर लिया करो सीधे सीधे।
In a conductor current density is the, बेटा J बराबर में यही तो लिखते हो, J बराबर I by A ampere पर मीटर स्क्वायर। तो J बराबर I by A, current flow per unit mass ना जी, क्या लिखते हो, per unit area, current flow per unit area. चलो जी बताइए, आप लोगों को याद है कि लाइटनिंग अरेस्टर, लाइटनिंग अरेस्टर जो कि ओवर वोल्टेज यानी कि जो आकाशीय बिजली गिरती है लाइन पर जिसके कारण ओवर वोल्टेज होता है, उससे सुरक्षा प्रदान किया करता है। तो क्या होता है, थायराइड। क्या होता है बेटा, थायराइड। देखो प्यारे बच्चों, एक हमारे पास में रोड गैप हुआ करता है, है ना। रोड गैप जनरली बहुत ही बेसिक हुआ करता है ये रोड गैप। इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि देखिए सर्ज क्लियर होने के बाद भी इसमें आर्क मेंटेन रहती है, बनी रहती है। तो इसी का समाधान हम निकालने लगे, देखिए जी हॉर्न गैप टाइप। लेकिन इसमें भी प्रॉब्लम ये आ गई कि अगर पक्षी वक्षी आके बैठेगा तो दिक्कत है, इसमें भी थी, लेकिन इससे तो ज्यादा ही अच्छा था। फिर हमने मल्टीपल गैप टाइप बनाने लग गए, हाँ मल्टीपल गैप टाइप बनाने लग गए। चलिए जी, मल्टीपल गैप में हमने देखा ठीक था, 33 केवी तक तो हम यूज कर ही रहे थे। फिर हमारे पास एक्सपल्शन टाइप आया, तो एक्सपल्शन टाइप में हमने प्रॉब्लम ये देखी है कि हर एक ऑपरेशन के बाद में कुछ फाइबर को हमें बदलना पड़ रहा था, तो एक्सपल्शन टाइप को हम प्रोटेक्टर टाइप भी कहते थे। फिर हमारे पास में वाल्व टाइप आया जो कि बहुत ही बेहतरीन होता है, नॉन लीनियर रजिस्टर और दो अलग-अलग गैप का कॉम्बिनेशन होता है, थायराइड जिंक ऑक्साइड भी है। चलिए जी बताइए, बताइए जी, if the speed of rotation of dynamo is double then induced EMF, बेटा EG proportional to N, यदि ये डबल होगा तो फिर ये भी बिकम्स, क्या कह रहा है, डायनमो इज डबल, तो फिर ये भी डबल हो जाएगा। क्या है, इंड्यूस्ड ईएमएफ भी डबल हो जाएगा। The ratio of running torque, देखो बहुत ही प्यारा सवाल है, आपके सवाल, आपका आंसर का वेट करता हूं, हाँ आपके आंसर का वेट करता हूं, क्या है, बहुत ही मस्त सवाल है, दिल खुश हो जाएगा, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। सभी लोग शेयर वेयर जरूर करते रहे मैराथन को बेटा। इस मैराथन सेशन में मैं FULL LENGTH PAPER ही प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको।
बढ़िया बढ़िया, पांच सात FULL LENGTH PAPER पूरे सिलेबस से, इतनी एनर्जी सुबह छह बजे से अपना ऐसे ही चल रहा है अपनी क्लास तो भाई बस आ रही ऊर्जा। आप लोग कोई बच्चा दिन भर मेहनत करने के बाद प्यार से एक धन्यवाद भी हमें बोलते हैं, हम खुश हो जाते हैं, फिर सब थकान दूर हो जाती है हमारी। देखो अरे नालायक को running torque to starting torque of synchronous motor. ए भाई ये बताओ, ये तो है रनिंग टॉर्क, ठीक है, रनिंग टॉर्क तो जिस पे चल रहा होगा कुछ तो होगा। अब स्टार्टिंग टॉर्क, हम्म, ये गलत लिख दिया, एक्चुअली ये स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग तो स्टार्टिंग टॉर्क तो जीरो होता है यार इसमें, ये थोड़ा ना सेल्फ स्टार्ट है, तो ये अगर जीरो से करोगे तो अनंत होगा कि नहीं? रनिंग टॉर्क अपॉन स्टार्टिंग का होगा अनंत, तो अनंत इसमें है नहीं, तो उत्तर डी करोगे ना। बड़ा प्यारा सवाल था, देखो ना, बहुत ही लॉजिकली सवाल था, बच्चों ने पेल दिया, ए ए ए धमाका कर दिया ए का, ठीक है। तो सवाल को पढ़ तो लो, क्या कर रहे हो, बड़े प्यारे प्यारे सवाल है यार। अब देखो जी ये रहा सवाल, मैं इसका भी आंसर चाहता हूं आपसे। फॉर्मूला लिखाऊं, परसेंटेज स्ट्रिंग एफिशिएंसी बराबर में या normal string efficiency total voltage upon, यही तो लिखेंगे, total voltage number of disc into सबसे पास वाले डिस्क में वोल्टेज। ये टोटल वोल्टेज पूछ रहा है, बताओ। बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, ये भी बड़ा अच्छा सवाल है, करो आंसर, करो जल्दी से आंसर करो फटाफट से आंसर करो, जल्दी जल्दी से फटाफट से आंसर, नहीं तो आज मिल गया, देखो आज स्टूडियो से क्लास लेना थोड़ा ये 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 मिल गया जिससे पहले डोज देता था। ए नालायको, पंकज, विकास, शुभम, विकास, ए नालायको, अरे कुछ शर्म लिहाज कर लो नालायको। अबे ओ भाई ये केवी में है, इसके लिए तो मैं बिना सॉल्व करे ही नन में देता, नन ऑफ these. और नालायको मैंने सारे ऑप्शन यहां वोल्ट में लिखे हुए हैं। यही तो तुम्हारी मूर्खता है जो तुम्हें खुद, तुम खुद के दुश्मन बने हुए हो। और भागो और तेज भागो, ये सारे ऑप्शन गलत है, सब में वोल्टेज जो यूनिट है ना वोल्ट में है।
देखो जी क्या है, है टी टू की क्लास लेना शुरू कर दो। अबे बंद ही कहाँ करी हमने, तुम्हें पता ही नहीं हमने कहाँ धमाल कर रखा। अबे दूसरे संस्थानों का ऐड करने के लिए आए हो क्या, पढ़ लो पढ़ नालायको। अबे जिनमें दम होता है उन्हें बोलने की जरूरत ही नहीं कि वहां देखो वहां देखो, इसे ब्लॉक करो। ये यहां ये करने आते हैं, भाई सवाल का उत्तर तो आ नहीं रहा, ये एडवर्टाइजमेंट करने आते हैं, ब्लॉक करो इसे, निकालो पतली गली से। एट फोर टू एट गुणा तीन गुणा सत्रह दशमलव पांच बराबर वी, और वी बराबर में चवालीस दशमलव दो पांच के वी आएगा। हमने उत्तर वोल्ट में देके तुम्हारी जो नींद है ना वो उतारने की कोशिश की है, ठीक है। उत्तर किसमें आएगा नालायक को, केवी में आएगा, क्योंकि केवी है यहां, वोल्ट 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 गलत। ये था, ये था। अब यही तो तुम गलती पेपर में कर रहे, यही तो तुम पेपर में कर रहे गलतियां, तुम मानने को तैयार ही नहीं, बस हवा हवाई हो रखे तुम, सुनने को तैयार नहीं। बताइए, C S by R S बराबर में जी एस माइनस है तो वन प्लस जी एस और एच एस। बताइए जी, ट्रांसफर फंक्शन लिख दिया C S by R S, ऐसे ही तो मिस हो रहा है। तो C S by R S G S upon one plus G S और ये करना था। अगर यहां प्लस होता तो नीचे माइनस। तुम सब, मैंने कहा तो ना गड़बड़ जानबूझ के लगे पड़े, अपना जानबूझ के लगे पड़े। बताओ जी, इसे, इस सवाल को बताओ सिक्सटी को, हमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं। देखो अगर ये कहा गया है कि करेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन में कोई पावर मिस हो जाए, एस नहीं है इसमें, तो ये अनस्टेबल है, ये अनस्टेबल है, चेक भी मत करो। ये अगर एस, एस गायब कर दिया ना, देखो एस नहीं है एस, तो ये अनस्टेबल है।
बताओ जी। इंट्रेंसिक के लिए हॉल इफेक्ट बताओ, मतलब ऐसा जुर्म ना करो ना अपने ऊपर भी। पावर मिस हो गई बदलने से। ए भाई अनस्टेबल नहीं नहीं तो लार्ज आता है तो। ये इंट्रेंसिक के लिए तो हॉल कोएफिशिएंट नेगेटिव आता है यार, ये जहां तक मुझे याद है, मैं भूल गया इसे। ए भाई मैं भूल गया, अभी बताऊंगा तुम्हें, मेरे दिमाग से निकल गया ये। यहां आ जाओ जरा, वैसे भी electronics से कनेक्शन सा अभी है नहीं कुछ महीनों से, क्योंकि शैलेंद्र सर ने बहुत अच्छा धमाल कर रखा। One of the following does not represent a valid combination of class, कौन सा वैलिड नहीं है बताओ जी। आ, कोई दिक्कत नहीं, अरे वैसा हो जाता है, मैं झूठ थोड़ा ही बोलता हूँ, भूल गया, दिमाग से निकल गया, ये आ गया देखो इसमें तो मजा आ गया, क्योंकि इसके लिए होता है एक सौ पच, एक सौ पैंतीस, ये दे दिया गलत, यही बताना था, अब याद आ जाएगा पढ़ाते पढ़ाते, टेंशन ना लो तुम। जर्मन सिल्वर देखो बढ़िया चीज प्यारी सी है ना, जैसे खुश हो जाता है बच्चा, वो जर्मन सिल्वर, बढ़िया इंटरेस्टिंग चीज ये है कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर ही नहीं होता, जर्मन सिल्वर में सिल्वर ही नहीं होता। जैसे ये है ना क्लास एक सौ बढ़िया, ये भी ठीक था, एच बढ़िया था, और सी होता तो अबव 180 ये भी बढ़िया था, ये हमारा 130, 135 ये भी बढ़िया प्यारा था। लेकिन दिक्कत ये है जो बी है ना, ये, ये वाई में होता है 120, सॉरी ई में होता है, और वाई में पता है क्या होता है, वाई में आता है 90, ये सारी है। जर्मन सिल्वर में जर्मन ही नहीं है, जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं है, तो ये रहा देखो क्या क्या होता है इसमें, कॉपर, जिंक और निकल होता है इसमें।
चलो जी, कंडक्टिविटी ऑफ एल्युमिनियम, बोलो बाबा केदारनाथ की जय। बताइए भाई, कंडक्टिविटी ऑफ एल्युमिनियम इज कितनी लेते हैं कॉपर की? कॉपर की 60% ही तो लेते हैं। हाँ, एल्युमिनियम की स्पेसिफिक ग्रेविटी तो कम होती है क्योंकि वेट पर यूनिट वॉल्यूम बेचारे का कम है इसका, है ना। कोरोना प्रभाव भी एल्युमिनियम में कम देखने को मिलता है क्योंकि डायमीटर बढ़ जाता है। चलो जी, बड़ा ही प्यारा सा सवाल है। देखो, हम फॉर्मूला लगाते हैं एरर एट डिजायर्ड स्केल बराबर में फुल स्केल वैल्यू 200 गुणा percentage error at full scale upon desired scale 50। ओ तेरी <laughs> तो फिर गलती कर क्या हो गया यार, इसमें भी इंटरेस्टिंग चीज आ गई 20 और ये रहा नन ऑफ दीज। हाँ तो पीछे पड़ गए नन ऑफ दीज के ना, और तुम्हारी लग गई वाट। है भाई, तुम्हारी वाट लग गई, none of these none of these चल रहा है। आज तो पीछे पड़ गए तुम्हारे, आज नहीं तुम बचने वाले ऐसे हैं। गलत करोगे तो मार खाओगे फिर। पढ़ो जरा। If the current through the operating coil of moving iron instrument is 0.5 times, हाँ तुम नन ऑफ दीज है, नन ऑफ दीज भागे अपना, नन ऑफ दीज नहीं होगा कि अरे नालायक को ऐसा थोड़ा ही है। अच्छा मतलब आधा कर दिया हमने करंट को बेटा, आधा कर दिया तो टी डी जो होता है one by two I square D L by D theta. देखो जब नन ऑफ दीज है ना, मत करो ऐसी गड़बड़, पढ़ लो पहले। तो T D proportional to I square, देखो वन बाई टू का स्क्वायर तो वन बाई फोर टाइम्स ये मैच कर जाएगा। ए भावुक ना हो जाओ कभी तुम इसमें पेल दो कि नन ऑफ दीज, इसमें मैच कर रहा है वन बाई फोर। अरे जरूरी है क्योंकि एग्जामिनर अपने ट्रेंड को डे बाय डे बेटा चेंज कर लेता है हर एग्जाम से ना, तो नन ऑफ दीज का भी बराबर महत्व है, इसको भी हल्के में लेके मत चलना।
इसको भी हल्के में लेके मत चलना भाई। ये कह रहा है देखो, हमें I बराबर ये दिया है बेटा कि I बराबर में six plus ten sine hundred pi t plus में twenty sine two hundred pi t. जैसे कैलकुलेटर तो होता नहीं है, देखें हम पीएमएमसी में क्या है बताओ। पीएमएमसी मेजर करेगा एवरेज वैल्यू, तो ये तो सर छह हो गया। और बेटा मूविंग आयरन क्या करेगा, आरएमएस वैल्यू को। चलो सर ठीक है, छह छंग छत्तीस प्लस वन बाई टू, दस का स्क्वायर सौ, बीस का हो गया चार सौ, पांच सौ है भाई बच्चों ढाई सौ, तो दो सौ छियासी मिल गया हमें ये। और ये हो गया जी हमारा सोलह सोलह दो सौ छप्पन, सत्रह सत्रह दो सौ नवासी, तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स ले लो, चलो उदाहरण के तौर पर सिक्सटीन पॉइंट एट ले लो है भाई, क्योंकि कैलकुलेटर तो अलाउ है नहीं। अब हमने देखा जी कि हमें रेशियो पूछ रहा है, देखो बेटा मूविंग आयरन और पीएमएमसी का, तो सोलह दशमलव आठ ये कर दिया हमने और छः, तो अब देख लो जी कितना आ गया, छः दूनी बारह, टू पॉइंट एट टू आ रहा है क्या डिवाइड करके, देखो जरा। नहीं बच्चे को जरा नन ऑफ these देखता ना तो भागता ना भाई, इसे नहीं करता मैं, ये तो ये हो गया वो हो गया। नन ऑफ these के भी नंबर बराबर मिलेंगे तुम्हें दोस्त। तुम वही है ना कि हौसला दिखाओ और जो सही बन रहा है कैलकुलेट वो करेंगे, ना कि भावुक होके कर देंगे। टू एट सिक्स, तो ये आ गया सोलह दशमलव नौ और डिवाइड बाई कर लेते यार दोस्त छः, टू पॉइंट एट टू, ये आ गया। देखो यार बढ़िया गणित बढ़िया हो गया हमारा है। चलो चलिए देखिए, एक डीसी एमीटर है जिसका जो प्रतिरोध है बेटा ये हमारा दशमलव वन है, यानी कि आरएम का जो वैल्यू है वो जीरो पॉइंट वन ओम है और इसकी धारा जो सीमा है वो जीरो पॉइंट हंड्रेड एम्पियर दी है, यानी कि जो I am है वो हंड्रेड दे दिया है। आई का मान है देखिए पाँच सौ एम्पियर तक हमें नापना है, तो एम बराबर में आई अपॉन I am करते तो चलो जी पांच हो गया। शंट की बताओ तो आर एस एच बराबर में R M upon M minus one, point one upon four. देखो भाई तो कितना मिलेगा, दशमलव जीरो टू फाइव ओम। देखना रे सी आता है कि नहीं। वेरी गुड, शाबाश। कुछ में तो बहुत अच्छे हो गए तुम्हारी ये प्रैक्टिस।
चलिए, डिसिपेशन जो फैक्टर होता है, dissipation factor ten del of capacitor can be measured by which bridge. Dissipation factor बेटा किससे नापते हैं, ये नापते देखिए हम Schering bridge. Dissipation factor, power factor, ये सब किससे नापेंगे, शेरिंग ब्रिज से। एंडरसन ब्रिज से लो क्यू कॉइल इंडक्टेंस नापेंगे, हेस से हाई, और वेन ब्रिज से फ्रीक्वेंसी। चलिए जरा देखिए भाई क्या कह रहा है कि which of the following method, measurement में ले आए तुम्हें घुमा के, method is used for measurement of high resistance. तो कैरी फोस्टर ब्रिज बेटा मीडियम रेंज में होता है, मीडियम रेजिस्टेंस के लिए होता है, मीडियम रेजिस्टेंस। सब्स्टिट्यूशन भी मीडियम में करेंगे। पोटेंशियोमीटर लो के लिए हो जाएगा, तो लॉस ऑफ चार्ज मेथड बेटा हाई के लिए यूज होता है, जिसमें आप जो कहते हो कि आर बराबर में T by C log V by V C, ये मारते हो। हाँ भाई बच्चों जरा लिखना, according to the ISI the minimum inner diameter of galvanized iron pipe for pipe earthing is not, is not. बताइए, बहुत प्यारा सवाल है, अल्टीमेट, बहुत ही सुंदर सा सवाल है, प्यारा सा सवाल है। एक बार शेयर जरूर कर दो, अभी खत्म नहीं हुई क्लास ना। देखो पेशेंस लेवल जरूर देखा करो, और मैं तो आपका इस सेशन में पेशेंस लेवल चेक कर लेता हूं कि कुछ बच्चों की तो हालत ये है कि एक क्लास भी नहीं देखी जा रही, पेपर, अरे हम FULL LENGTH PAPER ही तो कर रहे हैं, डांस थोड़ा ना कर रहे हैं। पंकज जी ना फिर टूट पड़े, ए भाई ए भाई प्रार्थना, प्रभु माफी दे दो, प्रभु सवाल पढ़ लो, प्रभु क्यों अपने दुश्मन बने हुए हो। अबे 38 सेंटीमीटर किसने पढ़ाया, 38 एमएम पढ़ाया कि 38 सेंटीमीटर, ये बता दो तुम बस। 38 एमएम पढ़ाया, 38 सेंटीमीटर, ये बता दो बस एक बार। 38 सेंटीमीटर ये बता दो कि मैंने पढ़ाया क्या, 38 सेंटीमीटर बताओ, एमएम पढ़ाया कि सेंटीमीटर, ये बता दो यार। तो ये तो कोई भी नहीं होता यार, क्यों अपने दुश्मन बने हुए हो बताओ, क्यों यार आखिर, मतलब अपने लिए ना सही यार, टीचर की मेहनत देखो, अपने माता पिता के सपनों को देख लो, कम से कम सवाल तो ढंग से पढ़ लो। आपका लूज पॉइंट, वीक पॉइंट यही है कि चीजें बहुत सारी पढ़ ली लेकिन सवाल नहीं पढ़ रहे हो तुम, सबसे मेजर प्रॉब्लम यही है।
अर्थिंग इलेक्ट्रोड को उस भवन के मीटर में कितनी दूरी पर रखा जाना चाहिए जिसकी स्थापना प्रणाली को अर्थ किया जा रहा है? अब इसके लिए बताइए क्या सवाल है और क्या आंसर आपका होगा। ऑप्शन देने हैं, डेढ़ लिख के कलाकारी मत करो। Option please, option A B C D लिखना है, ना कि ये डेढ़ लिख के कलाकारी करो। डेढ़ लिख के तुम बच रहे हो नालायको। बता रहा ना, सामने उतना सर फोड़ देता मैं, बता रहा हूं इससे ना सर फोड़ता तुम्हारा ये, इतना पढ़ाने के बाद भी हालत ये है। अबे हीरो ना बनो, 1.5 लिख लिख के मीटर ऑप्शन दे रखे ना, हीरो ना बनो, ऑप्शन बताओ क्या है। तो 1.5 बच्चा टूट पड़ेगा एकदम इस पे, है एकदम कुछ देखेगा नहीं, ये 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 सर ये, अबे भाई थोड़ी दया कर ले, ये ना ये सेंटीमीटर है, होता है डेढ़ मीटर, उत्तर है डी। भटकती आत्मा जब तक रहेगी ना तुम्हारी, ये भटकती हुई, पेशेंसफुली बोलता हूं बार बार, किताब से जितनी नॉलेज ले ली ना उसको ढंग से पेपर में उतारना सीख लो। कितनी बार समझाऊं, हीरो बन रहे बस, एटीट्यूड लेवल आसमान छू रहा है बस, कुछ भी कुछ भी चल रहा है बस, ना पढ़ना ना लिखना ना पेपर करना। अबे यार हो तुमसे इमोशनली टच भाई, अपने विद्यार्थियों से हो जाता हूं मैं इमोशनली टच यार। तुम अगर हरकत ऐसी करोगे तो दिमाग खराब नहीं होना नालायक। Maximum distance between the two successive cleat, cleat के बीच में अधिकतम दूरी 60 सेंटीमीटर है भाई, इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए, 60 सेंटीमीटर। आ जाओ जरा देखो, अब फिर तुम्हारी मस्त वाली रेल बनने वाली देखो, फिर तुम्हारा दिल खुश होने वाला। अब फिर देखो तुम्हारे दिमाग की जो देखूंगा उपज क्या है, तुम्हारे दिमाग की उपज देखूं। What is the dimension of the copper strip used for the strip earthing? अब इसमें बताओ उत्तर क्या है। अबे हमें पता वर्तमान में क्या ट्रेंड में है दोस्त। नन ऑफ these कर रहे हो, नन ऑफ these कर रहे हो, नलायक नन ऑफ these कर रहे हो, सर फोड़ देना मैंने। नन ऑफ these करोगे इसका उत्तर? अबे ओ भाई 25 एम एम गुणा 1.6 mm, इसे सेंटीमीटर में तुम 2.5 सेंटीमीटर या दशमलव एक छह सेंटीमीटर नहीं लिख सकते क्या? ये नहीं हो सकता क्या उत्तर? अब नन ऑफ these दे दो, इसी को पेल दो नन ऑफ these को, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता क्या? अबे कैसे तुम हैं? अरे सेंटीमीटर को मीटर में करते तो ये होता, इसमें एमएम में करते तो ये होता, और क्या है यार, बस हीरो बन रहेगी बस, और छुड़ाओ मेरे से पीछा। हाँ नींद नहीं आएगी ना, मैं सही बता रहा, भयंकर मार पड़नी थी तो बढ़िया। आज मैं ऑफलाइन से नहीं क्लास ले रहा, फुल्ली कंफ्यूज। कंफ्यूज इसलिए क्योंकि तुम नॉलेज है लेकिन तुम, तुम बेटा उसे इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे क्योंकि तुम्हारा ध्यान पेपर में नहीं है, रट रखी चीजें उल्टे सीधे कहीं भी ठोक दे रहे। तो how many diode in how many wave, एक है, उसमें कोई टेंशन नहीं। चलो चलो जी, इसलिए कह रहा हूं कि जितने सेशन डिजाइन किए गए ना, बहुत अल्टीमेट क्वेश्चंस का एक समावेश है, सब में उपस्थित रहना। कभी कभार हमारे से प्यार करते हो तो शेयर भी कर दिया करो। देखो दो टर्मिनल और एक गेट, तो, तो हमें पता चल गया ट्रायक है। और ट्रायक की जो विशेषता आती है बेटा, ये बायडायरेक्शनल है। जीटीयू जो दिखेगा तुम्हें, ये तुम्हें ना ऐसा दिखेगा, एनोड, कैथोड और गेट। इस पर गेट पर पॉजिटिव पल्स देते हैं तो ऑन हो जाता है, नेगेटिव देते हैं तो ये ऑफ हो जाता है। डायक जो दिखेगा आपको, सॉरी ऐसे दो ही टर्मिनल दिखेंगे। एससीआर जो दिखेगा आपको, एससीआर तो नॉर्मल है, फिर अपना एनोड, कैथोड और गेट। बेटा ये कुछ सिंबल्स डिजाइन किए हैं आपके लिए, हो सके तो फोटो ले लीजिए। देखो एंड गेट सबको पता है, एंड गेट और गेट ये बना दिया जी, not gate है, बबल लगा दिया। नैंड गेट पे ये बबल है, नॉर गेट पर ये बबल है, एक्सॉर गेट ये है। देखो जब भी एनपीएन है तो एरो बाहर की तरफ है, पीएनपी है तो एरो अंदर है। ये आपने एन चैनल तो ये गेट से अंदर की तरफ दिखेगा, ये बाहर की तरफ है तो ये पी चैनल है। यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर, ये, ये बेटा जो सिंबल है ना यूनि जंक्शन का, ये टीजी टू में भी आ चुका बच्चों का।
तो सिंबल्स को जरूर ध्यान में रखे जाएं, ये electronics के कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं तो दिमाग में अवश्य रखें। देखो डायक में दो ही टर्मिनल दिखा, इसमें गेट नहीं है, ट्रायक में गेट भी होता है बेटा। एससीआर में एनोड कैथोड गेट है, जेके फ्लिप फ्लॉप में ये क्लॉक आ गई है, जेके जेके फ्लिप फ्लॉप में वन वन पे अनयूज्ड स्टेट होती है, या ये सॉरी जेके फ्लिप फ्लॉप में वन वन पे टॉगलिंग मोड में काम करता है। अरे एक्यूरेसी कोई दूसरा नहीं दिलवाएगा यार कि सर जी एक्यूरेसी नहीं आ रही, आप एक्यूरेसी ला नहीं रहे हो यार, पता नहीं किस चीज की जल्दी लगी हुई है। ये फिक्स्ड और ये variable capacitor SCS silicon controlled switch, आप इसमें चार टर्मिनल बनाएंगे और जो एसयूएस होगा उसमें सिर्फ एनोड कैथोड और गेट, ऊपर एन पर आप गेट लगाते हैं इसमें ना। चलिए जी इसे बताइए, बताइए जी, दिख रही है क्या वैल्यू? ये बीस, चलो ऐसा करते हैं पहले इसमें निकालते हैं वीटीएच। वीटीएच देखिए कैसे निकालते हैं। ये हो गया बेटा ट्वेंटी ओम, ये हो गया थर्टी ओम, ये हो गया जी थर्टी ओम और ये हो गया बेटा फाइव ओम। तो यहां मान लेते हैं प्यारे बच्चों वीटीएच, ऊपर की तरफ निकालना ना एरो करंट, तो ये हो गया जी पॉजिटिव, ये हो गया बेटा निगेटिव। प्यारे बच्चों यहाँ कितना दिया है एट वोल्ट। तो देखिए हमारे लिए ये वी बी है और ये वी डी है, तो निगेटिव साइड कंसिडर रेफरेंस, तो वी डी बराबर में आठ गुणा पांच बटे पैंतीस, इसमें निकालते हैं पांच सते पैंतीस, पूरा प्रॉपर सॉल्व करके बताता हूं तुम्हें ना, जल्दी सॉल्व हो जाएगा। ए भाई अभी दिलाऊंगा तुम्हें स्क्रीनशॉट, ये ले लो, ये लो, शेयर तो करते नहीं मेरी क्लास। ये बैलेंस नहीं है, बीस पंजे सौ तीस तीन तो बैलेंस नहीं है ये, समझ में आई बात? तो ये थर्टी फाइव ऊपर बीस और दस, तो पहले यही निकाला हमने ये <coughs> सॉरी आठ गुणा पांच में निकालना है, पांच बटे तीस दे रखा है तो पैंतीस हो गया जी। तो आठ डिवाइड बाई सात, one point one four two volt, ये तो है वी डी। नेक्स्ट चलते हैं जरा वी बी। वी बी देखते हैं जी, टोटल है आठ गुणा है दस बटे में तीस, तो ये हो गया जी आठ बटे तीन।
ये मिला हमें 2.66 वोल्ट। हमने ले लिया VTH बराबर में V D minus के वी बी, तो ये हमें मिल गया जी, माइनस कर दिया हमने 1.142, तो माइनस 1.524 वोल्ट। चलो जी VTH निकालें, VTH ये RTH निकालते हैं। देखो जब भी बढ़िया सवाल आए निकल लो पतली गली से, तो तुम वोल्टेज सोर्स को कर दोगे देखे शॉर्ट। हम्म, हमने कहा कि देखो जी बी है, बी से दो रेजिस्टेंस जुड़े हैं, एक है 20 और एक है 30। आपस में बेटा इसको VTH को शॉर्ट कर देंगे और फिर इधर हमें दिखे जी 10 ओम और 5। हम नहीं बेटा ऐसे हवा हवाई करेंगे ना, पूरा प्रॉपर तुम्हें सॉल्व करके दिखाएंगे। ऊपर से कितने थे ये 20 और 30, सॉरी यहां कितने थे 20 और 10, ठीक है शॉर्ट कर दिए। फिर कितने हैं 30 और 5, 30 और ओम 5 ओम। तो चलिए ये हो जाएगा इसमें RTH। अब करते हैं इसे सॉल्यूशन। तो ये हो गया जी सीधे सीधे 200 बटे में 30, 6.66, और ये हो गया जी 150 बटे 35, 4.28। तो RTH मिला हमें 6.66, दस दशमलव नौ चार ओम। तो आई जो आएगा बेटा इसमें VTH कितना है माइनस one point five two four upon में ten plus ten point nine four plus में पचास, तो one point five two four divide by sixty point nine four, तो ये आ जाएगा दशमलव जीरो टू फाइव एम्पियर। देखो हमें ना कोई डायरेक्शन ऐसी स्पेसिफाई की नहीं है, ये जो दिखाया है सिर्फ गैल्वेनोमीटर दिखाया है, बाकी हमें डायरेक्शन स्पेसिफाई नहीं की गई है। तो डायरेक्शन स्पेसिफाई नहीं की गई है इसलिए बेटा हमारा ऑप्शन आ जाता है, देखिए जी हमें मैग्नीट्यूड से मतलब नहीं। हम्म, हमने सॉल्यूशन ही निकाला, नहीं नहीं वो डायरेक्शन नहीं है, एक्चुअली ये गैल्वेनोमीटर को दर्शाने के लिए ये एरो बना दे कि गैल्वेनोमीटर, अदरवाइज इसकी डायरेक्शन को स्पेसिफाई नहीं थी। Find the current through the galvanometer, तो ऑप्शन सी हमारा ये है।
नहीं नहीं बेटा, बन, अब ये सवाल लिया है तो फिर करवाना तो पड़ेगा ना। अब जरूरी थोड़ा है ना एग्जाम में ये आ जाए, हो सकता है डायरेक्ट वोल्टेज निकालने को आ जाए, आरटीएच निकालने को आ जाए, मैं छुड़वाऊंगा थोड़ा ही तुम्हें। बताइए जी, which of the following statement correct? Light is a form of heat energy. नहीं, लाइट तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होती है, तो ये आगे देखो D, light consist of electromagnetic wave. इसे देखना पूरा सॉल्व करेंगे जो अब तुम्हें भी करवाया। Light consist of electromagnetic wave. चलो देखो जी, बेसिक के भी न्यूमेरिकल बढ़िया आते हैं, ऐसा थोड़ा ना है। यहां से जो वोल्टेज है ना, ये दिया है 120 वोल्ट, आपको आर बताना है। तो देखो वोल्टेज डिवीजन रूल लगाएं भाई, 4 वोल्ट बराबर में टोटल वोल्टेज 120 लिखते हैं, इंटू 10 किलो अपॉन 10 प्लस में आर, यही तो लिखते हैं तुम, ठीक है जी। ये कितना हो गया जी, 30, तो 10 प्लस आर बराबर में 300, तो आर बराबर 290 किलो ओम। बेटा वोल्टेज डिवीजन रूल लगाकर देखेंगे आर का मान आएगा और बिल्कुल आएगा, तो 290 किलो ओम। जरा ये देखना भाई, ये देखो एस बराबर में 1 upon mu L upon A लिखते हो तो रिलक्टेंस होता है प्रोपोर्शनल टू एल और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ए। चलो जी, if the length of the bar magnet material increased by 20%, यानी कि 1.2, ठीक है, and the cross sectional area is decreased by is decreased by 20%, तो 0.8, यही तो है भाई। कितना आ गया जरा देखो, तो ये आ गया जी भाई, लंबाई हमारी 1.2 डिवाइड बाई 0.8, तो ये मिला 1.5। तो 1 तो पहले था, कितना बढ़ गया 0.5 का मतलब है 50% इंक्रीज, देखो इंक्रीज्ड बाई 50, टोटल 150 हो जाएगा ना भाई, टोटल कितना आ जाएगा 150, 150% हो जाएगा, तो 100 यानी 1 तो पहला था, इंक्रीज कितना हो गया जी और 50%। The average value of half wave rectified voltage with a peak value of 200, तो भाई V average बराबर में VM by pi होता है, 200 बटे 3.14 कर दीजिए। ए भाई आंसर बताओ, 200 डिवाइड बाय 3.14, तो ये कितना आ गया 63.7 वोल्ट। अब तो आसान है यार, अब तो कम से कम गड़बड़ ना करो, अब तो कर लो उत्तर। बाद में तो मैंने भी इजी सवाल लिए हुए हैं, तो टेंशन क्यों ले रहे हो? मतलब ऐसा है नहीं, मन को समझा लो आप बस। The function of equalizing connection in a lap wound DC generator is. देखिए जी, हमें इक्वलाइजिंग जो कनेक्शंस है लैप वाउंड में ही यूज किया करते हैं, तो ये हम यूज करते हैं। देखिए, to avoid unequal distribution of current at brush, ये इसका आर्मेचर रिएक्शन से मतलब नहीं था, तो ये हो गया हमारा to avoid short circuit current, to avoid unequal distribution of current at brush. तो ये ज्यादा बढ़िया था, हमने ये लगा लिया। चलो जी, नेक्स्ट हमारा ये था, for successful operation, parallel operation of two single phase transformer the most essential condition. बेटा हमने आज मॉर्निंग में ही पढ़ी थी कि पोलैरिटी मस्ट बी सेम। देखो पोलैरिटी को सबसे ज्यादा महत्व दिया है बेटा, और बाद में हमने दिया है फिर टर्न रेशियो को, लेकिन पोलैरिटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। Illumination, illumination of 1 lumen पर, ओहो ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, अबे यही तो था लक्स, और क्या था, ये तो आसान हो गया। पढ़ाया तो मैंने सब कुछ है, पढ़ाया तो सब कुछ है, लेकिन पढ़े कौन, बस यही सवाल उठता है कि कौन पढ़े। ओ नॉट करेक्ट था क्या, एक मिनट जरा मैं देख लो। ए भाई अच्छा रुक जाओ, देखो नॉट करेक्ट पूछा है ना, तो ये कर दो फिर ये वाला नॉट करेक्ट। हाँ, और ये हो गया जी हमारा, इसे सॉल्यूशन करो चलो। हाँ हाँ डी नॉट करेक्ट पूछा ना, ये कर लो। चलो बताओ। हाँ भाई बच्चों एक बात बताओ जरा, अरे यहाँ तो ए भाई बच्चों कर सकते हो, जैसे एक डेल्टा दिख रहा है तुम्हें 20, और ये कितना है जी पाँच, और ये कितना है पंद्रह। कर सकते हो, यहाँ पे एक हो गया ये, चलो इसे ही देख लो पहले तो। <coughs> पंद्रह गुणा पांच बटे बीस और बीस हो गए चालीस, तो पंद्रह बटे आठ। सॉल्व करो, सारी मेहनत मेरे से करवा रहे हो यार। One point eight seven five, फिर इसे करो बीस गुणा पंद्रह बटे में चालीस, बीस दूनी चालीस, सात दशमलव पाँच, फिर बीस गुणा बीस गुणा पाँच बटे में चालीस, बीस दूनी तो ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच। कर लोगे कि नहीं? सिंगल फेज ट्रांसफार्मर में ही पोलैरिटी मस्ट है दोस्त। अरे मेरे से मेहनत कराओगे कि मुझे उत्तर बता दोगे? हाँ भाई बच्चों, चलो एक सर्किट तो मैं बना ही दूं तुम्हारे लिए। ये आगे देखिए टेन ओम, उसके बाद तुम्हें एक और देखने को मिलेगा two point five ohm, one point eight seven five, यहाँ टू ओम, सेवन पॉइंट फाइव, ये हो गया फाइव, ये हो गया जी हमारा थर्टी ओम, इधर आ गया बी, और इस तरफ से जब चले तो इधर दिख गया तुम्हें क्लियरली ये दस और पाँच पंद्रह। अब तो कर ही लेंगे यार, ये दोनों को जोड़ें, इन तीनों को जोड़ें, इन दोनों को जोड़ दो, अब तो कर लेंगे। बताओ उत्तर, अब उत्तर बताओ जल्दी से। अरे बारह दशमलव पांच बच्चों, ये थर्टी, पच्चीस पांच तीस, सैंतीस दशमलव पांच बच्चों। अब मेरा खून पी लिया, अरे एक भी बच्चा बताने को तैयार नहीं है। अरे भाई अपना आप करना, अब हद है, सारी गुणा भाग मेरे से कराओगे क्या? The ratio of RMS value to average value, ये बड़ा अच्छा सवाल था। देखिए आरएमएस वैल्यू देखते हैं बेटा, वी आरएमएस बराबर में under root hundred plus one by two नौ सौ, कितना आ गया जी ये साढ़े चार सौ, ये हो गया जी पांच सौ पचास।
ये आ गया तेईस दशमलव चार पाँच। और बेटा वी एवरेज कितना है? दस। क्या पूछ रहा है? तेईस दशमलव चार पाँच बटे दस, दो दशमलव तीन पाँच, ये आ गया उत्तर। Why damping is provided in an instrument, बताइए। तो बेटा डैम्पिंग प्रोवाइड कराने से ये बहुत ही फास्ट रेट से अपनी स्टडी स्टेट कंडीशन में पहुँच जाता है, बार बार लिख रहे हैं, राइट ना। तो ये क्या हो जाता है कि सेटलिंग टाइम कम कर देता है। सेटलिंग टाइम कुछ और नहीं होता, जैसे आप लोग लिखते आए हो कि जीटा अपॉन फोर ओमेगा, ये होता है। अब ये बताइए कि 66 केवी लाइन वोल्टेज है, नंबर ऑफ इंसुलेटर डिस्क। हमने कहा अच्छा बेटा अभी देखते हैं इसे। वीपी बराबर में छियासठ बटे रूट तीन, छियासठ डिवाइड बाई कितना आ गया अड़तीस दशमलव एक पांच, बटे में कर लो ग्यारह, तो थ्री पॉइंट फोर सिक्स। तो ये तो है नहीं ऑप्शन में, करेक्ट क्या बनेगा, एक ज्यादा यानी कि चार। ऐसे ही नेक्स्ट वाले में सबसे लेके आऊँगा सवाल घुमा के तुम्हारे, तब पता चलेगा। देखो देखो आज जो गलती की ना यार, नेक्स्ट वाले में मत कर, तब मानूँगा कि मेहनत कुछ रंग ला रही है। अब जानबूझ के ना पीछे पड़ जा रहे हो गलत करने के, ये इसे कहते हैं अपने आप से दुश्मनी निकालना। देखो जितनी मेहनत की है, अल्टीमेटली खुद एक समझने की चीज ये थी, एज ए टीचर मुझे ये पता है कि यार बच्चों ने मेहनत की भी है और टीचरों ने मेहनत करवाई भी है। यार जब आपको ये पता है कि हमें बस उसकी भी मेहनत को पेपर में उतार के आना है, तो सवाल को ध्यान से पढ़ना, ये आपका मेजर ड्रॉबैक है। देखिए जो लीनियर नॉन लीनियर पर लग जाती है वो नॉर्मली टेलिगन्स थ्योरम होती है, तो ये तो सभी लीनियर पर लागू होती है। चलिए जी, हाँ जी, यहां तो डायरेक्ट वोल्टेज दे दी ना, देखो कितनी है, वन वोल्ट। क्या बताना है, आई का मान। तो ऐसा कर लेते हैं, देखो ये वन एम्पियर ही दिखाया है, ये हमने वोल्टेज मान लिया। चलो V बराबर में इस पर क्या क्या कनेक्ट है, एक दो है एक एक है, एलसीएम कितना है, दो है। इस एलसीएम की गुणा तो हमने करनी है, सिखाई तुम्हें, दो की यहां करेंगे। अच्छा इस एक से डिवाइड करेंगे तो एक आना है, है भाई बच्चों।
और अब इस दो से करेंगे तो एक आना है, ठीक है, सॉरी एक से करेंगे तो दो आएगा, और अब इस एक से गुणा हमें इसमें करनी पड़ती है, तो ये आ गया तीन, ये आ गया दो प्लस एक, कितना आ गया एक वोल्ट। यहाँ V का मान एक वोल्ट आएगा। ये हमारा RAMAN SIR मेथड है, हमने सॉलिड फाउंडेशन सीरीज में भी बहुत बढ़िया बताया है, करवाया है। तो ये आपका आएगा जीरो एम्पियर बेटा, और जो हमारा उत्तर होगा नन ऑफ these में, ठीक है जी। तो गलती नहीं करेंगे, आपको कसम है अपनी मेहनत की, हमारी मेहनत की। प्लीज सवाल को ध्यान से पढ़ना, रियली मैं बता रहा हूं, आप सिलेक्शन की लाइन लगा दोगे, सच्ची बोल रहा हूं, आप सिलेक्शन की लाइन लगा दोगे, लेकिन सवाल को पढ़ने में एक्यूरेट हो जाओ। पढ़ लो सवाल को। देखो आज जहां जहां गलती हुई है ना इस नब्बे सवाल में, एक तो मैंने छोड़ दिया था, मुझे नहीं आ रहा था तो मैंने छोड़ लिया था। 89 क्वेश्चन में ना पेन उठा के दोबारा ये देखना कि कहां गलती हुई है। अपनी कमियों पे जब तक नहीं काम करोगे तो रियली मैं बता रहा हूं, अपनी कमियों पे काम नहीं करोगे तो फेलियर्स को देखते रहोगे। फेलियर का मतलब होता है, फेलियर का मतलब होता है कि भैया सफलता मिलने वाली है, लेकिन किन शर्तों पर? प्यारे बच्चों, उन शर्तों पर जो आपने फेलियर होने के दौरान गलतियां की है ना, जब आप उनको सुधार लेंगे तो आपको सफलता मिलना तय है। तो इन क्वेश्चंस को 89 को उठाना और जहां जहां आपने गलतियां की है ना, वहां वहां ध्यान रखना है नेक्स्ट पेपर में। और इसमें मेरा मेन फोकस यही है, क्योंकि मैंने, मैंने ये रियलाइज किया है कि जब भी मैं शॉर्ट रिवीजन करवा रहा हूं अपने बच्चों को, अपने विद्यार्थियों को, या मैं ऑब्जेक्टिव लगवा रहा हूं, तो उनकी सबसे जो मेजर प्रॉब्लम है वो कंटेंट में नहीं है। अब उनकी तैयारी बढ़िया है, वैसे उनको याद भी बहुत सारी चीजें, फॉर्मूले भी बहुत याद हो गए, कॉन्सेप्ट भी ठीक है, लेकिन अब सिलेक्शन अगर क्रिएट नहीं हो रहा है तो उसमें मेन प्रॉब्लम यह है कि वो क्वेश्चंस को ध्यान से नहीं पढ़ रहा है या फिर ऑप्शन को केयरफुली टिक नहीं लगा रहा है। अदरवाइज आप लोगों की नॉलेज अच्छे अच्छे लेवल पर है, जो बहुत ही रेगुलर बच्चे हैं उनके तो ज्यादातर जो गलतियां कर रहे हैं ये इनको मैं जानता हूं अच्छे से। तो प्लीज my dear student, अपनी इस कमी को दूर कीजिए, आपसे ये हमारी प्रार्थना है। Thank you and all the very best. हो सके तो एक एक प्रतिदिन अगर एक बच्चा एक सब्सक्राइबर कराएगा तो प्रतिदिन चार सौ बढ़ेंगे, है ना। हमारी तो दिल इच्छा है कि नए साल में तुम चार लाख सब्सक्राइबर तो दिखाओ कम से कम, है, नहीं तो हम तो रेंगते रेंगते चल रहे हैं यूट्यूब पर। ऐसा मत करो। सो ट्रांसफॉर्मर से भी सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन से भी बिल्कुल हो जाएगा, किसने मना करी, लेकिन क्यों लगाओगे बताओ दोस्त? वही तो कमी है आप लोगों में। सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए नहीं लगाओगे क्योंकि ये एम्पियर है डायरेक्टली और ये इसमें ये है, तो काहे का तुम ठोकोगे। अब इसमें लगा के तुम्हें क्या मिलेगा बताओ, ये लगने वाला है ही नहीं। तो इसमें जबरदस्ती जीरो ऑप्शन मिलाने के लिए जीरो ऑप्शन मिलाने के लिए जबरदस्ती कुछ भी गड़बड़ मत करो, सोर्स ट्रांसफॉर्म नहीं होगा, कन्वर्जन नहीं होगा यहां। Thank you and all the very best. अपना ध्यान रखिए, शेयर करते रहिए।